Hello everyone, welcome to Study Shelter. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग जो है बिहार एसएससी का जो प्रथम इंटर स्तरीय प्रारंभिक परीक्षा हुआ था उसके जो है हम लोग प्रीवियस ईयर पेपर को देखने वाले हैं। ये आज जो हम लोग देखने वाले हैं वो आपका पाँच फरवरी 2017 को जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें देखने वाले हैं। देखो, जो आपका प्रथम इंटर स्तरीय एग्जाम है उसमें काफ़ी सारे प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि इसमें जो है कुछ री एग्जाम भी हुआ था, तो उन सभी को जो है हम लोग एक एक करके यहाँ पे देखेंगे और ये काफ़ी आपके लिए फ़ायदेमंद भी होने वाला है। इसमें टोटल जो है आपको 150 क्वेश्चन को डिस्कस किया जाएगा और इन 150 क्वेश्चन में अगर देखें तो आपको जो है जीके के 50 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, साइंस के जो है 25 क्वेश्चन रहेंगे, मैथ के 25 क्वेश्चन रहेंगे और रीजनिंग के जो है आपके 50 क्वेश्चन यहाँ पे रहेंगे। और सारे जो भी जीके के क्वेश्चन है उन सभी को हम लोग जो है यहाँ पे डिटेल में जो है एक्सप्लेन करने वाले हैं और काफ़ी आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। और उसके पहले बता दें कि इससे रिलेटेड बिहार से रिलेटेड जो है और भी पहले प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करवाए जा चुके हैं, आप चाहें तो उन्हें जो है प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। आप जैसे ही वहाँ प्लेलिस्ट में जाओगे चैनल पे तो आपको जो है एक प्लेलिस्ट मिल जाएगा Bihar SSC previous year paper. जब आप वहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो आपको जो आपको अभी दो पीडीएफ दो वीडियो जो है मिल जाएगा, एक Bihar SSC previous year paper जनवरी 2017 का और दूसरा जो है Bihar SSC cgl mains का जो पेपर हुआ था 2016 में वो आपको मिल जाएगा। तो ये दोनों वीडियो भी आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होने वाला है, ये भी आपको जो है एग्जाम में हेल्प करेगा। तो आइए बिना देरी किए हुए जो है इसी शुरुआत करते हैं। देखते हैं पहले प्रश्न को। पूछा जा रहा है कि राष्ट्रीय राजमार्ग योजना कब शुरू की गई थी? ऑप्शन है 1948, 1975, 1995 या 2001। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 1995। जो राष्ट्रीय राजमार्ग योजना की शुरुआत है वो आपका 1995 में किया गया था। और एक और आप याद रखिएगा, अभी जो है फिलहाल पूछा जाता है एग्जाम में, भारतमाला परियोजना। भारतमाला परियोजना जो है इसकी शुरुआत कब की गई थी? तो भारतमाला परियोजना की जो शुरुआत है वो आपका 2017 में किया गया था और इसका जो मेन उद्देश्य है वो है कि नेशनल हाईवे का जो गलियारा है उसे विकसित करना, उसे जो है उसका कनेक्टिविटी को बढ़ाना, ये जो है भारतमाला परियोजना का मुख्य उद्देश्य है। वहीं अगर बात करें एनएच की, तो एनएच की जो कुल संख्या है, जितने भी भारत में रोड हैं उन रोडों की कुल संख्या का जो है दो परसेंट आपको जो है एनएच देखने को मिलेगा। और ये जो एनएच है मतलब जो भी आपके राजमार्ग हैं वो क्या होता है कि जितना भी आपका ट्रैवलिंग हो, मतलब जो भारी वाहनों का जो है, जो सामानों का, गुड्स का जो परिवहन होता है उन सभी का जो है चालीस परसेंट जो है वो रोड के द्वारा यहाँ पे वहन किया जाता है। भार वहन का फोर्टी परसेंट जो है वो आपको एनएच के थ्रू ही देखने को मिलता है।
एक और प्रश्न यहाँ पे बनता है कि जो एनएच है वो मतलब जो सड़क है, सड़क की संख्या जो है सबसे ज़्यादा किस राज्य में है? तो देखो सड़क की संख्या अगर सबसे ज़्यादा देखोगे तो वो आपको महाराष्ट्र में देखने को मिलेगा। महाराष्ट्र में जो है सबसे ज़्यादा सड़क है, उसके बाद जो है आपको यूपी मिलेगा। लेकिन एक प्रश्न बनता है सड़क घनत्व का कि सड़क घनत्व जो है वो सबसे ज़्यादा किस राज्य में है? तो घनत्व के मामले में जो है केरल राज्य प्रथम स्थान पे है, वहाँ पे सड़क का घनत्व जो है वो सर्वाधिक है। तो ये सारे फैक्ट को जो है आप याद रखिएगा। देखते हैं अगले प्रश्न को। पूछा जा रहा है पीली क्रांति का किससे संबंध है, दाल, तिलहन, सूरजमुखी या मछली? तो इसका सही आंसर हो जाएगा तिलहन। देखो तिलहन का संबंध जो है वो आपका पीली क्रांति से है, तिलहन के उत्पादन का। और एक और जो आपको सूरजमुखी मिल रहा है ये भी क्या है कि तिलहन के अंतर्गत ही आ जाता है, तो ये भी आप ध्यान में रखिएगा कि सूरजमुखी का संबंध भी जो है वो आपका पीली क्रांति से हो जाएगा। हालांकि यहाँ पे आप देखो तिलहन के अंतर्गत काफ़ी सारे चीज़ आ जाते हैं, तो सिर्फ एक का नहीं आएगा, मतलब तिलहन में काफ़ी सारे चीज़ आएंगे। तो ओवरऑल बोला जाता है कि तिलहन का संबंध जो है आपका पीली क्रांति से है। वहीं अगर मछली की बात करें तो मछली के लिए जो इसका क्रांति है वो आपका जो है नीली क्रांति से इसका संबंध है, नीली क्रांति, ठीक है। मछली उत्पादन को बढ़ावा देने में जो हेल्प किया था वो आपका नीली क्रांति था। एक और आपका होता है झींगा मछली, ठीक है। तो झींगा मछली के उत्पादन को जो बढ़ाया था उसे बोलते हैं गुलाबी क्रांति, गुलाबी क्रांति। तो इन दोनों को आप याद रखिएगा। और बाकी तो आपको मालूम ही होगा कि जो दूध से रिलेटेड है वो आपका श्वेत क्रांति होता है, और जो अंडा से रिलेटेड है वो आपका रजत क्रांति होता है, रजत क्रांति अंडा से रिलेटेड होता है। एक और होता है स्वर्ण क्रांति, स्वर्ण क्रांति ये क्या होता है? तो स्वर्ण क्रांति आपका जो है एक तो आपका शहद, शहद से के उत्पादन से, और दूसरा फल, इन दोनों के उत्पादन को बढ़ावा देने में जो है आपका स्वर्ण क्रांति का योगदान रहा था। तो ये सारे प्रश्न जो है वो आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इसे आप ध्यान में रखिए। आगे पूछा जा रहा है कि भारत में उत्पादित की गई कितनी प्रतिशत कॉफ़ी निर्यात की जाती है। तो देखो ये प्रश्न जो है आपका पुराना मतलब प्रश्न है, और उसके अकॉर्डिंग आप याद रखना कि ये दस परसेंट जो निर्यात है वो आपका जो है किया जाता है भारत से। भारत में उत्पादित की गई कुल कॉफ़ी का टेन परसेंट आपको निर्यात किया जाता है। और इससे रिलेटेड फैक्ट आप ये याद रख सकते हैं कि कॉफ़ी के उत्पादन में जो है वो सर्वाधिक अगर किसी का नाम आता है तो कंट्री में आपको ब्राज़ील का नाम आ जाता है, ब्राज़ील, उसके बाद वियतनाम और इंडोनेशिया, ये सारे जो, जो देश है वो आपका कॉफ़ी उत्पादन में प्रमुख है। वहीं अगर राज्यों की बात करें तो कॉफ़ी और कर्नाटक, इन दोनों का जो है वो संबंध है। कॉफ़ी जो है सर्वाधिक भारत में आपको कर्नाटक में देखने को मिलेगा, और कर्नाटक में भी कहाँ तो ये नीलगिरी की जो पहाड़ियाँ हैं वहाँ पे ये देखने को मिलता है।
ठीक है, तो ये सारे फैक्ट को आप याद रखिए। एक होता है आपका कहवा, कॉफ़ी, और दूसरा होता है कहवा। तो कहवा में कौन आपका जो है शीर्ष स्थान पे है? तो एक आपका देश है साओ पाउलो, साओ पाउलो, तो उसका संबंध जो है वो आपका कहवा के उत्पादन से है, तो ये भी आप ध्यान में रखें। आगे पूछा जा रहा है कि दुर्गापुर इस्पात कारखाना किसकी सहायता से स्थापित किया गया था? ऑप्शन है जर्मनी, अमेरिका, इंग्लैंड या नॉर्वे। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा option number C, England. England की सहायता से जो है दुर्गापुर की स्थापना की गई थी। कब किया गया था? तो 1957 में जो है इसकी स्थापना की गई थी। और ये भी पूछा जा सकता है कि किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत की गई थी, तो ये आपका सेकेंड जो फाइव ईयर प्लान था उसके अंतर्गत किया गया था। देखो सेकेंड फाइव ईयर प्लान में क्या है कि एक तो आपका दुर्गापुर हो गया, उसके बाद अलावा जो है भिलाई कारखाना जो है, भिलाई कारखाना और राउरकेला, ये तीन जो है वो आपका सेकेंड जो फाइव ईयर प्लान था उसके अंतर्गत इन तीनों की स्थापना की जाती है। तो दुर्गापुर वाले की स्थापना तो इंग्लैंड के द्वारा किया गया, लेकिन भिलाई वाली का किसके साथ हुआ है? तो भिलाई वाला जो है वो रूस की हेल्प से हुआ है और राउरकेला जो है इसका हुआ है जर्मनी के सहायता से, जर्मनी के सहायता से जो है राउरकेला की स्थापना की गई थी। ठीक है, उसके बाद अगर बात करो तो थर्ड फाइव ईयर जो प्लान था, थर्ड फाइव ईयर प्लान में भी जो है कुछ जो हैवी इंडस्ट्री है उनकी स्थापना की गई थी। जैसे में आपका हो गया बोकारो, ठीक है, बोकारो, तो बोकारो की स्थापना भी जो है वो आपका रूस के हेल्प से होता है। और फिर एक आप और याद रखना बरौनी का, बरौनी जो तेल शोधक कारखाना है ये रूस और रमानी रोमानिया ये दो कंट्री के हेल्प से जो है इसकी स्थापना होती है। कब होता है? तो ये आपका 1964 में होता है। तो इन दोनों का, बोकारो और बरौनी, इन दोनों का जो स्थापना है वो आपका जो है थर्ड फाइव ईयर प्लान के अंतर्गत होता है। तो एग्जाम में क्या होता है कि आपको दे दिया जाता है कि कौन जो है वो आपका सेकेंड फाइव ईयर प्लान में स्थापित नहीं हुआ है। तो याद रखिएगा बोकारो वाला जो है आपका सेकेंड फाइव ईयर प्लान में नहीं है और बरौनी जो है वो सेकेंड फाइव ईयर प्लान के अंतर्गत स्थापित नहीं किया गया है। देखते हैं अगले प्रश्न को। आगे पूछा जा रहा है किस बजट, किस वर्ष के बजट में जीएसटी का पहली बार जिक्र किया गया था। ठीक है, जीएसटी का पहली बार जिक्र किस वर्ष में किया गया था ये आपको पूछा जा रहा है। तो याद रखिएगा इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए 2006-7। 2006-7 में जो है जीएसटी प्रसिद्ध मतलब जीएसटी का जिक्र जो है बजट में किया गया था। लेकिन अगर पूछा जाए ये लागू कब से हुआ तो इसको लागू जो है वो होने में 10 साल लगे, मतलब 2017 में जो है ये आपका लागू हुआ था। कब हुआ था? तो 1 जुलाई 2017 से हुआ है। 1 जुलाई 2017 से जो है आपका जीएसटी लागू हुआ है भारत में।
और एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि किस संविधान संशोधन के द्वारा जो है वो जीएसटी को लागू किया गया था, तो वो याद रखिएगा 101वां जो संविधान संशोधन था 2016 उसके द्वारा जो है जीएसटी आपका लागू हुआ था। और एक संस्था है आपका जीएसटी काउंसिल, ठीक है, जीएसटी काउंसिल, तो ये याद रखिएगा जीएसटी काउंसिल जो है ये आपका संवैधानिक परिषद है, संवैधानिक निकाय है, ये ध्यान में रखिएगा। बहुत बार ये पूछा जा चुका है कि जीएसटी काउंसिल जो है वो किस प्रकार का निकाय है, तो ये आपका संवैधानिक निकाय है और इसका उल्लेख जो है वो आर्टिकल आर्टिकल 279 ए में जो है इसका उल्लेख किया गया है। 279 में आपका जीएसटी काउंसिल का उल्लेख किया गया है और ये आपका जो है कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। आगे पूछा जा रहा है कि राष्ट्रीयकरण से पहले एसबीआई का नाम क्या था, तो राष्ट्रीयकरण के पहले जो है एसबीआई का नाम क्या था ये पूछ रहा है, तो इसका सही आंसर होगा आपका इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। देखो पहले जो है आपका SBI imperial bank of India के नाम से जाना जाता है और ये इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया जो है वो तीन बैंकों से बिना बना हुआ था। एक तो आपका बैंक ऑफ मद्रास, ठीक है, बैंक ऑफ मद्रास, उसके बाद फिर bank of Kolkata, bank of Kolkata और बैंक ऑफ मुंबई, ठीक है, बैंक ऑफ मद्रास हो गया, कोलकाता हो गया और फिर मुंबई या फिर उस टाइम जो है बम्बई के बॉम्बे के नाम से जाना जाता था तो बम्बई। तो इन तीन बैंक जो पहले से मौजूद थे इन तीनों को क्या किया जाता है कि 1921 में जो है इन तीनों को मिला के आपका बना दिया गया इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। फिर यही इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया जो है भारत की आज़ादी के बाद क्या होता है कि इसका राष्ट्रीयकरण कर दिया जाता है। कब किया जाता है, तो एक जुलाई 1955 को जो है इसका राष्ट्रीयकरण कर दिया जाता है और उस टाइम से फिर इसका नाम जो है वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया हो जाता है। और अब जो है पहले इसके कई सारे एसोसिएट थे और उन सभी एसोसिएट को अब मर्ज करके एसबीआई कर दिया गया। अब एक प्रश्न है उसका आंसर दे सकते हैं कि आरबीआई को जो है वो कब राष्ट्रीयकृत किया गया था, आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ है, ये जो है आप कमेंट में इसका आंसर दे सकते हैं। देखते हैं अगले प्रश्न को। पूछा जा रहा है कि हम किस पंचवर्षीय योजना के अंत में हैं, तो देखो ये प्रश्न जो है आपका पूछा कब गया था, तो ये 2017 में आपका पूछा गया था, ठीक है। और 2017 में जो कौन सी पंचवर्षीय योजना चल रही थी, तो वो आपका जो है बारहवीं पंचवर्षीय योजना लागू था। बारहवीं पंचवर्षीय योजना का अगर हम लोग टाइम पीरियड देखेंगे तो ये जो है 2012 से लेके जो है 2017 तक इसका टाइम पीरियड होता है, ठीक है, पाँच साल का। और ये अंतिम जो है फाइव ईयर प्लान है। वहीं अगर पूछा जाए पहला फाइव ईयर प्लान जो है वो कब से कब तक था, तो वो आपका 1951 से लेके 1956 तक जो है वो आपका पहला फाइव ईयर प्लान चलता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सेवन का बी नंबर जो है वो करेक्ट हो जाएगा। देखते हैं आगे पूछा जा रहा है रेलवे आधारित संरचना के लिए इस समय विदेशी प्रत्यक्ष निवेश की सीमा क्या है, मतलब एफडीआई की सीमा क्या है, ये पूछा जा रहा है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी। सी जो है एफडीआई का सीमा जो है आपका रेलवे में मौजूद है।
अब रेलवे से ही रिलेटेड एक प्रश्न आप, आपको बता देते हैं, पूछा जा सकता है कि आपका वंदे भारत कब चला था, तो याद रखिएगा वंदे भारत की शुरुआत जो है वो आपका 2019 में की गई है। कब किया गया? 2019 में जो है वंदे भारत की शुरुआत की गई, पहली बार जो है ये आपका 2019 में चला था। अगला है कि यह किसी देश के व्यक्तियों की आय विषमता ज्ञात करता है। यह तो वो कौन सा वक्र है उसके बारे में बोल रहा है कि यह जो है किसी देश की व्यक्तियों की आय विषमता को ज्ञात करता है, तो उसे बोलते हैं लॉरेंज वक्र। लॉरेंज वक्र क्या होता है कि ये जो है आय विषमता को दर्शाने वाला होता है और ये कुछ इस तरीके का जो है ये वक्र होता है। यहाँ पे एक 45 डिग्री पे निरपेक्ष निरपेक्ष समता रेखा होता है, ठीक है, निरपेक्ष समता रेखा होता है और इसी से जो है यहाँ पे एक कर्व बना हुआ होता है, ये आपका कर्व हो गया और यही आपका कहलाता है। एक मिनट कलर चेंज कर ले ताकि आपको और अच्छे से क्लियर हो। यहाँ पे एक कर्व हो गया और ये कर्व ही जो है आपका लॉरेंज वक्र कहलाता है, लॉरेंज वक्र। अब ये होता क्या है, देखो इसमें मेनली जो है ये आपका गरीबी को दर्शाने के लिए किया जाता है, या फिर दूसरे शब्दों में बोल सकते हैं कि आय की जो असमानता है उसे दिखाने के लिए लॉरेंज वक्र का उपयोग किया जाता है। इसमें क्या है कि जितना मतलब क्लोज रहेगा, ठीक है, मतलब यहाँ पे अगर आप देखो तो यहाँ पे जो है ये जो समता रेखा है, निरपेक्ष समता रेखा है, तो इसकी ये नज़दीक है, तो यहाँ पे जो आय की असमानता है वो कम होगी और जैसे जैसे ये दूर आपका जाएगा, जैसे जैसे ये डिफरेंसेज बढ़ेंगे तो आय की असमानता जो है वो आपका बढ़ते जाएगा। तो ये चीज़ें जो है यहाँ पे आपका निरपेक्ष, यही मतलब आपको जो है लॉरेंज वक्र के द्वारा बताया जाता है। एक और होता है आपका, उसे बोलते हैं गिनीज गुणांक। अब गिनीज गुणांक क्या होता है, तो देखो गिनीज गुणांक क्या हुआ कि ये आपका जो शैडो एरिया है वो मतलब जो शैडो एरिया है, शैडो एरिया डिवाइडेड बाई ये निरपेक्ष मान, निरपेक्ष रेखा के नीचे का जितना एरिया है ये पूरा एरिया, इसी को अगर हम लोग डिवाइड कर देंगे, मतलब होल एरिया को अगर हम लोग डिवाइड कर देंगे तो ये हमें गुण, गिनीज गुणांक प्राप्त हो जाता है। अब गिनीज गुणांक होता क्या है, तो ये भी जो है हमें बताता है आय असमानता के वितरण के बारे में, आय जो विषमता है उसके वितरण के बारे में हमें बताने का काम करता है। वितरण, आय विषमता का वितरण जो है वो आपको बताता है गिनीज गुणांक, गिनीज गुणांक। तो ये ध्यान रखिएगा गिनीज गुणांक का संबंध किससे है, तो आय विषमता से ही इसका संबंध है, उसके वितरण से ये रिलेटेड है, ठीक है। तो नौ का जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा ए नंबर। आगे की बैंक नोट प्रेस कहाँ पर है, तो बैंक नोट प्रेस जो है ये आपका देवास में है। वहीं अगर बात करें होशंगाबाद की, तो ये आपका यहाँ पे सिक्योरिटी मिल है, ठीक है, सिक्योरिटी मिल जो है वो आपका होशंगाबाद में मिल जाएगा। वहीं अगर नासिक की बात करें तो नासिक में एक तो आपका है इंडिया सिक्योरिटी प्रेस, ठीक है, इंडिया सिक्योरिटी प्रेस वो आपका नासिक में हो गया। और दूसरा जो करेंसी प्रेस है वो भी जो है आपको नासिक में देखने को मिलेगा।
तो इन तीनों को जो है आप याद रखिएगा। पहला तो हो गया बैंक नोट प्रेस, तो ये आपका देवास में हो गया। सिक्योरिटी मिल ये आपको होशंगाबाद में हो गया। नासिक में क्या है कि इंडियन सिक्योरिटी प्रेस हो गया, और फिर करेंसी प्रेस भी जो है वो आपका नासिक में देखने को मिलेगा। देखते हैं अगले प्रश्न को। पूछा जा रहा है जनसंख्या की दृष्टि से चार बड़े राज्य में से यह नहीं है, कौन जो है चार बड़े राज्य नहीं है। तो देखो सबसे बड़ा अगर राज्य देखा जाए जनसंख्या के मामले में तो वो आपका यूपी पहले नंबर पे आ जाएगा, उसके बाद महाराष्ट्र आ जाएगा, थर्ड नंबर पे आपका बिहार आएगा और फोर्थ नंबर पे जो है वो पश्चिम बंगाल आता है। वेस्ट बंगाल आपका फोर्थ नंबर पे आएगा और फिफ्थ फिफ्थ नंबर पे जो है आपका तमिलनाडु आता है। और यहाँ पे पूछ रहा है कि टॉप फोर में कौन नहीं है, तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ग्यारह का डी हो जाएगा तमिलनाडु। देखते हैं अगले प्रश्न को। पूछ रहे हैं निम्न में से किसका प्रति वर्ग किलोमीटर जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है। तो देखो जनसंख्या घनत्व यहाँ पूछा जा रहा है, तो घनत्व के मामले में जो है बिहार आपका पहले स्थान पे हो जाएगा। घनत्व क्या होता है तो प्रति वर्ग किलोमीटर उपस्थित जो व्यक्तियों की संख्या है, ठीक है, प्रति स्क्वायर किलोमीटर में उपस्थित व्यक्तियों की संख्या को जो है वो जनसंख्या घनत्व बोला जाता है। और बिहार में ये कितना है, तो बिहार में जो है प्रति वर्ग किलोमीटर में ग्यारह सौ छः व्यक्ति मौजूद हैं। वहीं अगर ओवरऑल बात किया जाए भारत की कि नेशनल लेवल पे क्या है, तो नेशनल लेवल पे जो है आपको 382 देखने को मिलता है जनसंख्या घनत्व। और अगर बात किया जाए सबसे कम जनसंख्या घनत्व कहाँ है, तो वो फिर आपको देखने को मिलेगा अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश में जो है सबसे कम जनसंख्या घनत्व है और कितना है, तो मात्र सत्रह जो है वहाँ का जनसंख्या घनत्व देखने को मिलता है। देखते हैं अगले प्रश्न को। तो बारह का जो सही आंसर होगा वो होगा ए नंबर। आगे की भारत में सुपर कंप्यूटर जो पहले विकसित किया गया था उसका नाम क्या था, तो उसका सही नाम है आपका परम। परम 8000 जो है वो भारत में सुपर कंप्यूटर को भी पहला सुपर कंप्यूटर जो है वो विकसित किया गया था। और पूछा जाए कि ये किसके द्वारा विकसित किया गया था, तो एक संस्था है आपका सी डैक करके, सी डैक, उसके द्वारा जो है इसकी विकास की गई थी। ये आपका पुणे में है, सी डैक पुणे में है। अच्छा, अभी क्या हुआ है कि हाल फिलहाल में जो एग्जाम हुआ था अपना आपका पटना हाई कोर्ट का, उसमें एक प्रश्न ये पूछा गया था कि सुपर कंप्यूटर की खोज किसने की थी, मतलब सुपर कंप्यूटर का निर्माण जो है उस का श्रेय किसे दिया जाता है। तो याद रखिएगा सेमॉन क्रे, सेमॉन क्रे को जो है सुपर कंप्यूटर के निर्माण का श्रेय दिया जाता है। और पहला जो सुपर कंप्यूटर पूरे विश्व में जो पहला सुपर कंप्यूटर है उसका नाम भी जो है वो आपका क्रे के वन एस उसका नाम है, ठीक है। तो याद रखिएगा क्रे का संबंध किससे है, तो पहला जो सुपर कंप्यूटर है उसके निर्माण का श्रेय जो है, मतलब सुपर कंप्यूटर के जन्मदाता का श्रेय जो है आपका सेमॉन क्रे को जाता है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ये करेक्ट हो जाएगा। देखते हैं अगले प्रश्न को।
अगला प्रश्न है, भारत में फोर जी सेवा का प्रारंभ कब हुआ? ऑप्शन है 2000, 2012, 2016 या अभी आरंभ नहीं हुआ है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा 2012। फोर जी सेवा की शुरुआत जो है वो 2012 में कर दी गई थी। देखते हैं अगले प्रश्न को। पंद्रह नंबर पूछा जा रहा है ब्रिटेन का शेयर मूल्य सूचकांक है। देखो दो चीज़ होता है, एक होता है कि किसी देश के स्टॉक एक्सचेंज को क्या कहते हैं वो अलग प्रश्न है, लेकिन यहाँ पे पूछा जा रहा है कि शेयर मूल्य सूचकांक क्या है। जैसे कि आपका हो गया इंडियन में अगर बात करें तो यहाँ आपको दो देखने को मिलता है भारत में, एक तो आपका जो है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज हो गया और दूसरा जो है वो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। और आपको मालूम है कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ये तो स्टॉक एक्सचेंज है, लेकिन जो इसका मूल्य है शेयर मूल्य सूचकांक है उसे क्या बोलते हैं, उसे सेंसेक्स बोलते हैं, ठीक है, कि सेंसेक्स आज इतना बढ़ा और इतना गिरा, इस तरीके से बात करते हैं। वहीं अगर नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की बात करें तो उसे बोला जाता है निफ्टी बोला जाता है, वो हो जाता है आपका निफ्टी हो जाता है, एन I F T Y, ठीक है। तो उसी तरीके से यहाँ जो प्रश्न पूछा जा रहा है वो आपके स्टॉक एक्सचेंज के बारे में नहीं पूछा जा रहा है, ठीक है, यहाँ पूछा जा रहा है कि उस स्टॉक एक्सचेंज के मूल्य को क्या बोलते हैं। जैसे जो ब्रिटेन का स्टॉक एक्सचेंज है वो आपका एल एस ई होता है, अर्थात लंदन स्टॉक एक्सचेंज एल एस ई, ठीक है, लेकिन उसका जो आपका सूचकांक है उसे बोला जाता है एफ टी ए सी हंड्रेड, ठीक है। जैसे आपका नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का था ना निफ्टी फाइव, निफ्टी फिफ्टी बोलते हैं, उसी तरीके से ब्रिटेन वाले को एफ टी ए सी जो है वो हंड्रेड बोला जाता है। उसी तरीके से अगर बात करें सेट का, तो सेट क्या होता है, ये आपका जो थाईलैंड, थाईलैंड का जो स्टॉक एक्सचेंज है उसे बोला जाता है, उसका जो सूचकांक है उसे बोला जाता है सेट। अगर बात करेंगे थाईलैंड के स्टॉक एक्सचेंज का तो उसका जो नाम है उसे सेट के नाम से ही जाना जाता है, स्टॉक एक्सचेंज ऑफ थाईलैंड, ठीक है। उसी तरीके से अगर बात करें तो ये जो स्टॉक्स ये है ये आपका यूरोप का, यूरोप का जो स्टॉक एक्सचेंज है उससे जो है इस तरीके से उसका जो मतलब शेयर मूल्य सूचकांक है उसे F T O double X के नाम से आपका जाना जाता है, ठीक है। और ये आपका जो जेड सी ई आई है ये आपका जकार्ता स्टॉक एक्सचेंज का जो है ये शेयर मूल्य सूचकांक है। तो ये इस तरीके से आप चीज़ों को याद रख सकते हैं। ऐसे ज़्यादातर जो पूछा जाता है वो आपका पूछा जाता है यूएसए का, और ये यूएसए में एक आपका जो है नैस्डैक करके है, N A S D A Q, ठीक है, नैस्डैक। तो नैस्डैक जो है ये आपका यूएसए का स्टॉक एक्सचेंज है। फिर वहाँ पे एक और आपको मिलेगा N Y S E New York stock exchange, ठीक है, एन वाई एस ई, ये भी आपका कहाँ का है, ये आपका यूएसए का हो गया। फिर अगर जापान में बात करें तो मालूम है टोक्यो स्टॉक एक्सचेंज जापान में आपका है। तो इस तरीके से जो है आप ये मतलब काफ़ी डीपली क्वेश्चन पूछा हुआ था, काफ़ी डिफिकल्ट क्वेश्चन ये आपका पूछा हुआ है।
देखते हैं अगले प्रश्न को। पूछ रहा है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के प्रथम भारतीय गवर्नर कौन थे? तो देखो प्रथम भारतीय गवर्नर जो है वो आपके सी डी देशमुख हो जाएंगे, जो प्रथम इंडियन गवर्नर थे आरबीआई के। वहीं अगर बात करें वर्तमान में, तो वर्तमान में जो है आपके कौन है, तो शक्तिकांत दास जो है वो आरबीआई के गवर्नर है। वहीं अगर पूछा जाए कि आरबीआई की जो है वो स्थापना कब हुई थी, तो ये अब जो है 1 अप्रैल 1935 को जो है इसका स्थापना हुआ है। और अगर पूछा जाए कि इसका राष्ट्रीयकरण कब किया गया, तो इसका राष्ट्रीयकरण किया गया था 1 जनवरी 1949 को। 49 को जो है इसका राष्ट्रीय राष्ट्रीयकरण कर दिया जाता है। ठीक, तो इस तरीके से आप याद रखिएगा 1949 में जो है इसका राष्ट्रीयकरण किया गया आरबीआई का। आगे पूछा जा रहा है किसने जो है रुपया का साइन डिजाइन किया था और वह कहाँ पढ़ रहा था। देखो जो रुपये का साइन डिजाइन किया है, जो इस तरीके का आपका जो है रुपये का साइन है, ये डिजाइन किया था डी उदय नामक छात्र ने, डी उदय। और ये कहाँ का था, तो ये आईआईटी बॉम्बे का था। तो 17 का बी नंबर जो है करेक्ट हो जाएगा। आगे कि वह यह कार्बन कर घोषित करने वाला प्रथम देश है, तो ये आपका जो है वो फिनलैंड हो जाएगा। देखो कुछ ही प्रश्न जो है वो आपके करंट के होते हैं, मतलब 5 से 6 प्रश्न जो है आपके करंट के होते हैं और ज़्यादातर आपका जीके का है। तो आप करंट पे ही सब कुछ मत लुटा दीजिएगा अपना सारा टाइम, आप ज़्यादा जो है अपना जीके पे ही फोकस कीजिए। और आप एक तरीके से देखिए कौन से क्वेश्चन जो आपको ज़्यादातर पूछे जा रहे हैं। अगर आप अभी तक देखिए तो आपको हिस्ट्री के जो 2 से 3 क्वेश्चन ही देखने को मिलेंगे, तो आपको उसी अनुसार तैयारी करना है जिस तरीके से जो है वो आपका आयोग के द्वारा पूछा जाता है। ठीक है, इसलिए जो प्रीवियस ईयर का वैल्यू है कि किस तरीके से पढ़ना है वो हमें पता चल जाता है प्रीवियस ईयर पेपर का जो आप सेट लगाते हैं। तो देखते हैं आगे पूछा जा रहा है कीवी चिड़िया कहाँ पाई जाती है, तो कीवी जो है वो आपका न्यूजीलैंड में पाया जाता है। और देखो कीवी और एक होता है एमू, और ये दोनों क्या होता है कि ये दोनों जो उड़ने वाले पक्षी नहीं होते, ये दोनों उड़ान नहीं भर पाते हैं, कीवी और एमू ये दोनों। फिर अगर बात करें एक आपका जो है कंगारू, तो कंगारू भी पूछा जाता है वो कहाँ का है, तो कंगारू जो है वो आपका ऑस्ट्रेलिया का है, ऑस्ट्रेलिया का कंगारू है। और कीवी जो है न्यूजीलैंड का जो एक चिड़िया है। आगे कि ब्राज़ील की मुद्रा क्या है, तो ब्राज़ील की मुद्रा जो है वो रियल है। ठीक है, रियल के से जो है इसे डिनोट किया जाता है। और अगर बात करें रूबल की, तो रूबल जो है वो आपका रसिया का है। वर जो है ये आपका जो है थाईलैंड का है, थाईलैंड नहीं बल्कि इथोपिया का, इथोपिया का जो है मुद्रा आपका इथोपिया का वो वर होता है। और फिर एक आपका रियाल दिया हुआ था, तो रियाल जो है वो कहाँ का हो जाएगा, ये आपका सऊदी अरब का हो जाएगा रियाल। ठीक है, ये सऊदी का हो जाएगा। देखते हैं अगले तो मतलब ट्वेंटी का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। आगे कि कौन महलों का शहर कहलाता है, तो महलों का शहर जो है वो आपका कोलकाता कहलाता है। और कोलकाता की जो स्थापना है वो जॉब चार्नॉक के द्वारा किया गया था, जो ब्रिटिश था उसके द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। और पहले भारत की राजधानी जो है वो कोलकाता ही हुआ करता था। फिर 1912 ईस्वी में जो है ये आपका दिल्ली शिफ्ट हो गया था। हालांकि उसकी घोषणा जो है वो 1911 में ही हो गया था, लेकिन फाइनली बनता 1912 में। अगर बात करें लखनऊ की, तो लखनऊ को जो है नवाबों के शहर के नाम से जाना जाता है। अगला कि अच्छे समय का राजा कहा जाता है, तो वो जो है विजय माल्या को जो है अच्छे समय का राजा के नाम से जाना जाता था। आगे कि यह मुंबई की प्रथम प्रश्नली शिशु है थी और 2016 में उन, इन्होंने एक शिशु को जन्म दिया। ठीक है, तो ये किसके नाम कौन थी ये? तो ये जो है हर्षा नाम की थी। ठीक है, तो ये भी आपका जो है करंट का प्रश्न था। जो हर्षा थी वो पहली जो है प्रश्नली शिशु थी मुंबई की, और इन्होंने जो 2016 में एक शिशु को जन्म दिया था, इसलिए ये जो मतलब उस टाइम चर्चा में था। आगे की इंडियन एयरलाइंस की प्रथम महिला पायलट कौन थी? तो वो जो है आपका दुर्वा बनर्जी होगी। तो 24 का सही आंसर जो है ए हो जाएगा। आगे किनको महामना कहा जाता है? तो महामना के नाम से जो है मदन मोहन मालवीय को जाना जाता है और इन्होंने ही जो है वो बीएचयू की स्थापना की थी। कब किया था? तो 1915 ईस्वी में। और आपको मालूम होना चाहिए कि जब इसकी स्थापना की गई थी तो उसी टाइम क्या है कि गांधी जी जो है इसके स्थापना में शामिल होते हैं और उसी टाइम जो है मतलब गांधी जी उसी साल गांधी जी जो है वो भारत आते भी है। तो याद रखिएगा जब आए थे तो सबसे पहले जो है वो बीएचयू का जो मतलब कार्यक्रम था, उद्घाटन कार्यक्रम था, उसमें वो शामिल हुए थे। सार्वजनिक रूप से अगर कोई कार्यक्रम था तो ये था। ठीक, तो याद रखिएगा मदन मोहन मालवीय के बारे में। देखते हैं आगे, प्रथम भारतीय अभिनेत्री कौन थी जिन्हें दादा साहेब फाल्के पुरस्कार प्रदान किया गया था? तो प्रथम अभिनेत्री जो है वो आपकी देविका रानी थी। देविका रानी को जो है सबसे पहले दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया जाने वाली अभिनेत्री थी। तो याद रखिए 26 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इन्हें दिया कब गया था? तो इन्हें जो 1969 में दिया गया था, 1969 में जो है इन्हें दिया गया था। देखते हैं आगे अगला, अच्छा एक और याद रखिए, इस बार का जो है मतलब फिफ्टी थर्ड अगर पूछा जाए कि दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किसे दिया गया, तो वो जो है वहीदा रहमान को दिया गया, वहीदा रहमान को। तो ये भी आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसलिए इसको याद रखिएगा। देखते हैं अगले प्रश्न को। पूछा जा रहा है कि यह हिंदी साहित्य के प्रसिद्ध आलोचक थे कौन? नामवर सिंह या हरिशंकर प्रसाद, जयशंकर प्रसाद या दीनबंधु निराला? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका नामवर सिंह। नामवर सिंह को जो है वो प्रसिद्ध आलोचक माना जाता है हिंदी साहित्य के, और इन्होंने जो है इनकी एक प्रसिद्ध पुस्तक है आपका दूसरी कहानी की खोज। तो वो जो है मतलब एक आलोचक थे। बस इस तरीके से आप इनका जो है याद रखिए, दूसरी परंपरा की खोज इनका जो है प्रसिद्ध पुस्तक है। आगे कि पद्मावत के लेखक कौन थे? तो पद्मावत के लेखक जो है वो मलिक मोहम्मद जायसी हैं। और अगर पूछा जाए कि मलिक मोहम्मद जायसी ने जो है पद्मावत किसके काल में मतलब ये लिखी? तो ये जो है शेर शाह के काल में इन्होंने जो अपना ये पुस्तक कंप्लीट किया था। फिर है तुलसीदास के बारे में, तो तुलसीदास जो है ये कबीर मतलब अकबर के समकालीन थे, अकबर के समकालीन थे। ये भी कई बार पूछा जा चुका है कि तुलसीदास किस किस समकालीन थे, तो याद रखिएगा अकबर के जो है ये समकालीन थे। अगर बात करें कबीर की, तो कबीर की जो पुस्तक है उसे बोला जाता है बीजक। इनका जो भी मतलब उपदेश है वो बीजक में जो है संग्रहित है। निराला ये कौन है? तो निराला जो है आपके सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हैं उन्हें, और ये भी जो मतलब आधुनिक भारत के सबसे बड़े आपके हिंदी के साहित्यकार माने जाते हैं। देखते हैं अगले प्रश्न को पूछा जा रहा है गेम ऑफ थ्रोन्स के लेखक कौन है? तो गेम ऑफ थ्रोन्स आपको मालूम होगा एक मूवी भी था और एक मतलब सीरीज था, तो उसके जो लेखक है वो है John Martin, John George Martin. तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ये करेक्ट हो जाएगा। देखते हैं अगले प्रश्न को पूछ रहा है इंडिया आफ्टर गांधी के लेखक कौन है? तो इसके लेखक जो है वो आपके रामचंद्र गुहा हो जाएंगे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, Ramchandra Guha. Ramchandra Guha जो है एक इतिहासकार भी है और कई सारी पुस्तक की ये जो क्रिकेट के ऊपर ये भी इन्होंने लिखा है। नवीन चावला की बात करें तो ये जो है वो मुख्य चुनाव आयुक्त थे पहले, और इन्होंने एक बुक लिखा था every votes count, every votes count, ये जो है इनकी पुस्तक थी, किनकी? नवीन चावला की। तो ये भी आप याद रखते हैं। वहीं अगर बात करें चेतन भगत की, तो इनकी कई सारे पुस्तकें जो है वो फेमस है। अभी हाल की अगर पुस्तक की बात करें तो वन अरेंज्ड मैरिज जो है वो फेमस है। One arrange murder, one arrange murder ये जो इनकी फेमस पुस्तक है। देखते हैं आगे। और थर्टी वन पूछा जा रहा है किस भारतीय क्रिकेटर के जेल के कमरा अब एक पर्यटक स्थल बन गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा वीर सावरकर। वीर सावरकर को क्या है कि इन्हें जो है काला पानी की सज़ा दी गई थी और जो अंडमान निकोबार है वहाँ पे पोर्ट ब्लेयर में जो है इन्हें सेलुलर जेल में रखा गया था। तो वो उनका जो कमरा था उसी को जो है एक पर्यटक के रूप में अब जाना जाता, पर्यटक स्थल के रूप में जाना जाता है। वहीं अगर बात करें जयप्रकाश नारायण की, जब इन्हें भारत छोड़ो आंदोलन के टाइम जो है हजारीबाग जेल में रखा जाता है, हजारीबाग जेल में, तो उसके दीवार को फांद कर ये जो दीपावली के त्यौहार के आसपास जो है वो निकल कर भाग जाते हैं। तो ये भी पूछा जाता है किस जेल की दीवार को ये फांद कर भागे थे, तो याद रखिएगा हजारीबाग जेल। और इन्होंने एक पुस्तक की भी रचना की थी और इन्होंने लिखा था हमारी जेल डायरी, हमारी जेल डायरी ये किसकी पुस्तक है? तो ये जो है जयप्रकाश नारायण की पुस्तक है। तो ये इन सारे पॉइंट को आप ध्यान में रखिए। देखते हैं अगले प्रश्न को।
पूछा जा रहा है किसने ईमेल के लिए एट द रेट चिन्ह दिया था, जो हम लोग एट द रेट का यूज़ करते हैं ईमेल में, उसका चिन्ह जो है किसने दिया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा रे टॉमलिंसन। रे टॉमलिंसन के द्वारा जो है ये चिन्ह दिया गया था। वहीं एक प्रश्न पूछ लिया जाता है डब्ल्यू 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 का जो है वो आविष्कार किसने किया था? तो ये जो है टीम्स बर्न बर्नर्स ली के द्वारा किया गया था। टिम बर्नर्स ली के द्वारा जो है डब्ल्यू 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 की खोज की गई थी। और आपको मालूम ही है फेसबुक के संस्थापक जो है वो मार्क जुकरबर्ग है और एप्पल के जो है वो स्टीव जॉब्स हैं। ये जो है एप्पल के संस्थापक हैं। और बिल गेट कौन है? तो ये जो है यूएसए के जो है प्रसिद्ध धनी व्यक्ति है। आगे है कि किस बैंक ने अपने कर्मचारियों को घर से बैंक की सर्विस अभिगम करने की इजाज़त दी थी, दी है? तो देखो ये उस टाइम का करंट का क्वेश्चन है और इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा आईसीआईसीआई। आगे कि यह लेखक या लेखिका का जन्म बिहार में हुआ है, तो आपको मालूम होना चाहिए कि जो फणीश्वर नाथ रेणु है इनका जन्म जो है वो बिहार में हुआ है। और एक और आपको मालूम होगा रामधारी सिंह दिनकर, वो उनका भी जन्म जो है वो बिहार में हुआ है, रामधारी सिंह दिनकर। और इनका जो संबंध है वो बिहार के बेगूसराय से है। ठीक, तो फणीश्वर नाथ रेणु का अगर पूछा जाए फणीश्वर नाथ रेणु का, तो इनका जन्म जो है वो फारबिसगंज में हुआ था और वर्तमान में ये फारबिसगंज जो है वो आपका अररिया ज़िले में आता है। और फणीश्वर नाथ रेणु की अगर पुस्तक की बात करें तो मैला आंचल जो है इनकी फेमस पुस्तक है। देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है कि यह गायन शैली बिस्मिल्लाह खां किस साज के बजाने के लिए प्रसिद्ध है, किस चीज़ के लिए प्रसिद्ध है बिस्मिल्लाह खां? तो ये जो है शहनाई वादन के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। और याद रखिएगा कि बिस्मिल्लाह खां को जो है भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। कब किया गया था? तो 2001 में। और इसी टाइम जो है लता मंगेशकर को भी जो है नो भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। आगे कि यह गायन शैली नवाब वाजिद अली शाह के दरबार में शुरू हुई। ऑप्शन है कवाली, दादरा, ठुमरी या गजल। तो सही आंसर हो जाएगा ठुमरी। ठुमरी की शुरुआत जो है वो वाजिद अली शाह के दरबार में शुरू किया गया था। और ये कहाँ के नवाब थे? तो ये आपका अवध के नवाब थे वाजिद अली शाह। आगे के स्वराज्य पार्टी की स्थापना किसने की थी? तो ये जो है मोतीलाल नेहरू के द्वारा किया गया था और सी आर दास के द्वारा जो है किया गया था। दोनों ने मिलकर जो इसकी स्थापना की थी, कब की थी? तो 1923 ईस्वी में किया था। और अगर पूछा जाए कहाँ किया था, तो इन्होंने जो इलाहाबाद में जो है इसकी स्थापना की थी, इलाहाबाद में। आगे की यह लेखक लेखिका अंग्रेजी के बजाय इटालियन में लिखती है, तो वो जो है झुम्पा लहरी, झुम्पा लहरी जो है वो आपकी इटालियन भाषा में लिखने वाली लेखिका है। वहीं अगर बात करें इनकी फेमस पुस्तक की, तो झुम्पा लहरी का फेमस पुस्तक है the name sake, the name sake से ये फेमस है। और फिर है इंटरप्रेटर ऑफ मेलोडीज, ये भी जो झुम्पा लहरी की प्रसिद्ध पुस्तक है। अरुंधति राय को जाना जाता है एक Small gods, a god of small, a god of small things के लिए जो है इन्हें जाना जाता है स्मॉल थिंग्स, ये जो इनकी प्रसिद्ध पुस्तक है अरुंधति राय की। वहीं अगर बात करें विक्रम सेठ की तो ए सुटेबल बॉय के लिए जो है इन्हें जाना जाता है, ए सुटेबल बॉय, ये इनकी प्रसिद्ध कृति है। ठीक है, देखते हैं अगले प्रश्न को। किनकी आत्मकथा the test of my life है? ऑप्शन है युवराज, द्रविड़, सचिन या धोनी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा युवराज। युवराज का जो है the test of my life इनकी जो है आत्मकथा है। आगे अगर बात करें द्रविड़ को तो इन्हें जो है the wall के नाम से भी जाना जाता है। और जो हम लोगों ने पिछला सेट डिस्कशन किया था वहाँ पे बताया भी था कि द्रविड़ को जो है the wall के नाम से जाना जाता है और ये पूछा हुआ प्रश्न है कि the wall के नाम से किसे जाना जाता है। ठीक है, देखते हैं अगले प्रश्न को। अमर सेन को अमर सेन को इसके लिए नोबेल प्राइज़ दिया गया था, तो इन्हें जो अर्थशास्त्र के लिए नोबेल प्राइज़ दिया गया और पूछा जाए कब दिया गया तो 1988 में, 1998 में जो है इन्हें दिया गया था नोबेल प्राइज। और किस चीज़ के लिए दिया गया था तो कल्याणकारी राज्य की स्थापना के लिए जो है इन्हें नोबेल प्राइज़ दिया गया, कल्याणकारी राज्य की स्थापना के लिए। तो ये सारे पॉइंट को आप ध्यान में रखें। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 41, पूछा जा रहा है छाऊ बिहार के अतिरिक्त किस राज्य का लोक नृत्य है? तो छाऊ जो है वो एक तो बिहार का है ही, बिहार के अलावा पश्चिम बंगाल और इसके अलावा जो है झारखंड, झारखंड में भी जो है छाऊ नृत्य परफॉर्म किया जाता है। ठीक है, और इसके अलावा एक और आपको मिल जाएगा ओडिशा, ओडिशा में भी जो है छाऊ नृत्य होता है। तो इन चारों राज्यों को याद रखिएगा, पश्चिम बंगाल, झारखंड, उड़ीसा और बिहार, इन सभी में जो है छाऊ नृत्य देखा जाता है। आगे है भारतीय संविधान का कौन सा भाग राज्य के नीति निर्देशक नीति निर्देशित करने वाले तत्वों का उल्लेख करता है? तो आपको मालूम होगा कि जो भाग एक है वो क्या है कि संघ और प्रदेशों के बारे में बताता है। भाग दो क्या है कि वो नागरिकता के बारे में उसमें का उल्लेख करता है। भाग तीन जो है वो आपका मौलिक अधिकार के फंडामेंटल राइट के बारे में बता रहा है और भाग फोर जो है ये आपको डीपीएसपी के बारे में बताएगा। वहीं अगर बात किया जाए चार का क, तो ये जो मौलिक कर्तव्य के बारे में बताता है। आगे के भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूचियां भाषाओं का उल्लेख करती है? अनुसूची चार, यह जो है राज्यसभा में राज्यसभा में जो मतलब प्रतिनिधि होते हैं राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के, उसके बारे में बताता है आपका अनुसूची चार। भाग आठ जो है ये आपका बताता है भाषाओं के बारे में, जिसमें बाईस भाषाओं का उल्लेख आपका किया गया है। वहीं अगर आप बात करें भाग अनुसूची दस की, तो ये आपका दल बदल से रिलेटेड है। दल बदल कानून जो है वो अनुसूची दस में है और ये काफ़ी पूछा जाता है। ये भी पूछा जाता है कि दल बदल कानून जो है वो किस वर्ष लाया गया था? तो ये आपका 1985 में जो है वो आया था। और किस संविधान संशोधन से? वो आपका फिफ्टी टू हो जाएगा, फिफ्टी टू बावनवा संविधान संशोधन के तहत जो है वो दल बदल के बारे में बात की गई है। जबकि जो अनुसूची बारह है ये क्या नगर पालिका से रिलेटेड है और ये किसमें है? तो ये आपका जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन था 1992 उसमें जो है इसका उल्लेख किया गया था। आगे कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कितने वर्ष तक राष्ट्रपति रहे थे? तो इस आपको मालूम चाहिए कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जो टेन्योर था वो 1950 से लेके जो है उन्नीस सौ बासठ तक का था और सबसे लंबे समय तक जो है राष्ट्रपति रहने वाले ये व्यक्ति थे। तो ये बारह वर्ष का जो है इनका टेन्योर था। और ये बिहार के किस जिले के थे? तो बिहार के सीवान जिले के और जीरादेई गांव के थे। आगे भारतीय संविधान में राष्ट्रपति चुनाव पद्धति का स्रोत किस देश से का संविधान से लिया गया है? तो देखो जो आयरलैंड का संविधान है वहाँ से जो है राष्ट्रपति के चुनाव का बारे में बात किया गया। और दूसरा कि जो राज्यसभा में बारह सदस्यों को मनोनीत करने की बात है वो भी जो है आपको आयरलैंड के संविधान से ही लिया गया है। और जो डीपीएसपी है वो भी जो है आपका लिया गया है आयरलैंड से। तो इन सभी को याद रखिएगा। जर्मनी की बात करें तो जर्मनी का जो बीमर संविधान है वहाँ से आपका आपातकाल लिया गया है, आपातकाल वो जो जर्मनी से लिया गया। इंग्लैंड की बात करें तो जो संसदीय व्यवस्था है वो जो है आपका इंग्लैंड से लिया गया। इसके अलावा जो एकल नागरिकता है वो जो है आपका इंग्लैंड से लिया गया। जापान से जो है विधि निर्माण की प्रक्रिया जो है वो आपका जापान से है। इसके अलावा याद रखिएगा यूएसए से जो है वो आपका फंडामेंटल राइट जो है मौलिक अधिकार जो है वो यूएसए से लिया गया। जबकि रूस जो है रसिया से क्या है, रूस से जो है वो आपको फंडामेंटल ड्यूटीज लिया गया, मौलिक कर्तव्य लिया गया। आगे की लोकसभा के कितने सदस्य राष्ट्रपति मनोनीत करता है? तो देखो ये पहले किया जाता था दो सदस्यों की नियुक्ति जो है जो एंग्लो इंडियन थे उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती थी। लेकिन क्या है कि एक सौ चारवां जो संविधान संशोधन हुआ आपका और 2019 में, उसमें क्या किया गया कि इस प्रावधान को समाप्त कर दिया गया, जो एंग्लो इंडियन की नियुक्ति है उसे समाप्त कर दिया गया। तो याद रखिएगा कि समाप्त किया गया तो एक सौ चारवां संविधान संशोधन के द्वारा जो है इसे समाप्त किया गया है। आगे कि किसने सरकार को 1950 में सर्वोदय योजना प्रस्तुत किया था? विनोबा भावे, अन्ना हजारे, जयप्रकाश नारायण या लाल बहादुर शास्त्री? तो इसका सही आंसर हो जाएगा जेपी। इन्होंने जो है 1950 में 1950 में सर्वोदय योजना की सिफारिश की थी, मतलब प्रस्तुत किया था। ठीक है, तो याद रखिएगा जेपी। और विनोबा भावे की बात करें तो इन्होंने जो है भूदान आंदोलन चलाया था और जिसके बारे में हम लोगों ने पिछले क्लास में काफ़ी डिटेल में चर्चा की थी। देखते हैं आगे, यह भारत के साथ सबसे कम स्थलीय सीमा बनाता है या बांटता है। तो इसका आंसर होगा आपका म्यांमार। म्यांमार जो है भारत के साथ सबसे कम स्थलीय सीमा बनाता है और इसकी जो है वो मात्र सोलह सौ तैंतालीस किलोमीटर जो है ये भारत के साथ लगता है। वहीं अगर बात करें सबसे ज़्यादा जो है स्थलीय सीमा कौन लगाता है तो आपका जो है बांग्लादेश। बांग्लादेश के साथ जो है चालीस चार हज़ार छियानवे किलोमीटर का बाउंड्री है हमारा। और चीन के साथ जो हमारी बाउंड्री है वो किस नाम से जानी जाती है तो उसे बोला जाता है मैकमोहन। मैकमोहन रेखा जो है वो भारत और चीन को अलग करती है। और जो पाकिस्तान है उसके साथ कौन सा है तो रेड क्लिफ।
रेड क्लिफ जो है वो आपका पाकिस्तान के साथ है। आगे देखते हैं, पूछा जा रहा है तो 48 का जो है वो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। 49 की बात करें, कर्क रेखा किस राज्य के मध्य से नहीं गुजरती है? तो देखो कर्क रेखा आपका जो है छत्तीसगढ़, त्रिपुरा, झारखंड से होकर गुजर रहा है, बिहार से नहीं हो रहा है। भारत में अगर देखा जाए तो कर्क रेखा जो है वो आठ राज्यों से होके गुजरती है। पहले तो जान लेते हैं कर्क रेखा है क्या। तो ये साढ़े तेईस डिग्री जो रेखा है नॉर्थ में, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ जो रेखा है उसे कर्क रेखा कहते हैं, और साउथ वाले जो साढ़े तेईस डिग्री है उसे जो है मकर रेखा कहते हैं। मकर रेखा भारत से नहीं गुजरती है, कर्क रेखा गुजरती है। तो कर्क रेखा जो है कितने राज्यों से होकर गुजर रही है, तो ये जो है अगर आप इंडिया का मैप देखोगे तो इंडिया के मैप में आपको दिख जाएगा कि ये आपका राजस्थान के आसपास से जो है, ठीक है, मैप उतना अच्छा नहीं, तो एक कर्क रेखा आपका यहाँ से गुजर रहा है, ठीक है, पश्चिम से लेके पूरब की ओर ये भारत से गुजर रहा है। तो इसमें कौन कौन से राज्य आपके आ जाएंगे? तो पश्चिम से अगर शुरू करें तो आपका राजस्थान आ जाएगा, राजस्थान, गुजरात, उसके बाद फिर ये आपका जाएगा मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ये चार राज्य हो गए। उसके बाद फिर आ जाएगा पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल और झारखंड, छः इधर हो गया। उसके बाद फिर जो है जो नॉर्थ ईस्ट वाला रीजन है तो उसमें आपका जो है त्रिपुरा और मिजोरम, तो ये टोटल आठ जो राज्य हैं उससे होके कर्क रेखा गुजरती है। तो ये पॉइंट याद रखिएगा, ये काफ़ी पूछा जाता है, मतलब आठों स्टेट में से घुमा फिरा के हमेशा पूछा जाता है ये। आगे कि ब्रह्मपुत्र नदी बांग्लादेश में क्या कहलाती है, तो ब्रह्मपुत्र नदी जो है ये आपका तिब्बत से निकलती है, जो मानसरोवर है वहाँ से निकलती है। और ये जब आपका अरुणाचल प्रदेश में आती है, पहले तो इसे सांगपो कहते हैं, जब ये अरुणाचल प्रदेश में आती है तो फिर ये जो है ब्रह्मपुत्रा के नाम से जाना जाने लगता है। और जब ये बांग्लादेश में पहुंचती है तो इसे बोला जाता है जमुना। और जब ये जो है गंगा से मिल जाती है तो ये पद्मा बन जाती है और फिर ये आपका बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। आगे कि बीकर मूलतः क्या है, बीकर क्या होता है, एक तरीके का प्रोटीन होता है। और हमारे शरीर में अगर बात करें तो 20 तरीके, और ये प्रोटीन जो है वो आपका एमिनो एसिड का बना हुआ है, और एमिनो एसिड जो है वो ट्वेंटी टाइप के होता है। और इसमें जो टेन टाइप का होता है एमिनो एसिड वो क्या है कि आपके बॉडी में संश्लेषित होते रहता है, जबकि टेन जो है वो भोज्य पदार्थ है उनके द्वारा हमें प्राप्त होता है। और यही प्रोटीन जो है वो आपके डीएनए के निर्माण में भी काम आता है, डीएनए आरएनए के निर्माण में प्रोटीन का उपयोग होता है। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि एक कार्यशील महिला को जो है कितना ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है, तो उससे जो है 45 ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है। फिर अगर पूछा जाए कि प्रोटीन की खोज किसने की थी, तो बर्जिलियस के द्वारा जो है प्रोटीन की खोज की गई थी। देखते हैं आगे पूछा जा रहा है मायोपिया की रोगी को किसके निवारण के लिए निवारण के लिए चाहिए होता है, रोगी को किसके निवारण के लिए चाहिए होता है। देखो मायो मायोपिया क्या होता है, दो आपका बीमारी है, एक मायोपिया एक हाइपर मायोपिया। तो मायोपिया मतलब एक टूटी फूटी भाषा में बोले तो मायोपिया मतलब क्या कि मेरे पिया, और वो जो है उनका मेरे पिया का संबंध किससे होगा, तो निकट, कोई भी चाहेगा कि हाँ मेरे पिया जो है निकट ही रहे, तो फिर आप उसे जो है मतलब रिलेट कर सकते हो ट्रिक के रूप में कि मायोपिया जो है वो निकट दृष्टि दोष है, और निकट दृष्टि दोष के निवारण के लिए जो है वो अवतल लेंस की ज़रूरत होती है। और जो हाइपर मायोपिया है, हाइपर मतलब जो गुस्सा वाला है, तो गुस्सा वाला लोग को चाहता है कि वो दूर रहे, ठीक है, तो वो दूरदृष्टि दोष हो गया, और उसके निवारण के लिए क्या है कि उत्तल लेंस की आवश्यकता होती है। देखते हैं अगले प्रश्न को। पूछा जा रहा है सापेक्ष सापेक्ष आर्द्रता किस यंत्र से मापी जाती है, तो देखो सापेक्ष आर्द्रता मापने के लिए जो है हाइग्रोमीटर का यूज किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा। वहीं अगर बात करें हाइड्रोमीटर की, तो ये क्या है कि आपेक्षिक जो घनत्व है, ठीक है, द्रवों का आपेक्षिक घनत्व को जो है ये मापने का काम करता है हाइड्रोमीटर। फिर लैक्टोमीटर, एक लैक्टोमीटर होता है, लैक्टोमीटर का यूज जो है वो दूध की जो है वो स्वच्छता मापने के लिए किया जाता है, ठीक। फिर देखते हैं आगे 54, तो 53 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। 54 की बात करें किस रंग का तरंग दैर्ध्य जो है सबसे कम होता है। पिछले क्लास में जो है हम लोगों ने काफ़ी अच्छे से इसे कवर किया था जब हम लोग जनवरी 2017 वाले को कर रहे थे, उसमें पूरा हम लोगों ने फार्मूला बेस पे देखा था कि तरंग दैर्ध्य जो है किस तरीके से उसका प्रॉपर्टीज होता है। यहाँ पे पूछा जा रहा है किस रंग का तरंग दैर्ध्य जो है सबसे कम होता है, तो याद रखिएगा बैंगनी रंग का जो तरंग दैर्घ्य है वो सबसे कम होगा और इसका जो प्रकीर्णन है वो सबसे अधिक होगा। जब इसे प्रिज्म से गुजारा जाता है श्वेत रंग को तो सबसे ज़्यादा जो प्रकीर्णन होता है वो बैंगनी रंग का ही होता है और सबसे कम जो है वो आपका लाल रंग का होता है, ठीक है। तो सबसे कम तरंग दैर्घ्य किसका है, वो अपना बैंगनी का है, और सबसे अधिक किसका है तो लाल रंग का है। और जो आकाश नीला होता है, आकाश के नीला होने का कारण जो है वो बैंगनी रंग ही है, वो सबसे ज़्यादा जो है पर, उसका प्रकीर्णन होगा, ज़्यादा जो है फैलेगा और उसके कारण ही जो है आकाश में ये नीलापन दिखाई देता है। तो इस फैक्ट को भी आप याद रखिएगा। आगे पूछा जाए कार्य का मात्रक क्या है, तो कार्य का मात्रक जो है वो जूल होता है। फिर न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन यहाँ पे दिया हुआ है, न्यूट्रॉन तो कोई मात्रक नहीं है, न्यूटन जो है मात्रक होता है बल का, न्यूटन मात्रक होता है बल का। बाट क्या है, ये शक्ति का मात्रक है। और डाइन क्या है, ये जो है बल का मात्रक है लेकिन सीजीएस मात्रक है। एक न्यूटन में जो है वो टेन के power ten to the power five dyne होता है, one newton equal to ten to power five dyne. तो ये भी पूछ लिया जाता है, याद रखिएगा। और ये सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला प्रश्न है कि प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है, तो याद रखिएगा प्रकाश वर्ष जो है ये आपका दूरी की इकाई है।
जो लंबी लंबी दूरियां होती हैं उसे मापने के लिए जो है प्रकाश वर्ष का यूज किया जाए, जैसे कि सूर्य की दूरी मापने के लिए चंद्रमा का उस टाइप का जो है वो यूज किया जाता है। और अगर बात करें कि इसका जो है मतलब मीटर में ये कितना होता है तो nine point four six into ten to power fifteen ये जो है इतना मीटर जो है आपका एक प्रकाश वर्ष में होता है। फिर एक पूछ लिया जाता है एक पारसिक में कितना प्रकाश वर्ष होता है, तो एक पारसिक में जो है वो three point three point two six प्रकाश वर्ष होता है, थ्री पॉइंट टू सिक्स प्रकाश वर्ष। तो ये जो है आप ध्यान में रखें। आगे कि कौन सा विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है। आगे पूछा जा रहा है कि कौन सा विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है, क्वेश्चन नंबर 57। तो देखो हम यहाँ पे रेडियो, अवरक्त, ध्वनि और पराबैंगनी बोला जा रहा है। तो याद रखिएगा जो ध्वनि तरंग होती है वो क्या होता है कि आपका जो है विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं होता है, जबकि जो प्रकाश होता है, प्रकाश क्या है कि वो विद्युत चुंबकीय तरंग होता है। ध्वनि जो है वो आपका अनुदैर्ध्य होता है, अनुदैर्ध्य, और जो प्रकाश होता है वो अनुप्रस्थ होता है, अनुप्रस्थ। यहाँ पे एक ऐसा ट्रिक है जो कि आप अगर एक बार जान लो तो आपका कभी गलत नहीं होगा कि कौन अनुप्रस्थ है और कौन अनुदैर्ध्य। आप ध्वनि में देखो, ध्वनि में ध है और यहाँ अनुदैर्ध्य में भी आपको ध देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से आप ध्वनि अनुदैर्ध्य हो जाएगा। प्रकाश में प्र है और यहाँ अनुप्रस्थ में भी आपको प्र देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से ये दोनों जो है आपका रिलेट हो जाएगा और फिर आपका गलती नहीं होगा। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इनमें क्या है, इनमें अगर आप देखो तो आपका पराबैंगनिक क्या होता है कि ये भी जो है प्रकाश की किरण होती है, पराबैंगनिक प्रकाश, अवरक्त प्रकाश, ठीक है। तो ये जो है अवरक्त प्रकाश और पराबैंगनिक प्रकाश, ये दोनों तो आपका लाइट ही हो गया। और अभी हम लोगों ने देखा कि लाइट क्या होता है कि अनुप्रस्थ होता है और विद्युत चुंबकीय तरंग भी होता है। तो ये दोनों आपका यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा। रेडियो क्या है, ये भी आपका विद्युत चुंबकीय तरंग होता है। तो इसलिए यहाँ पे सही आंसर जो है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, 57 का सी नंबर। 58 देखते हैं, पूछा जा रहा है प्लांक नियतांक का मान जूल सेकेंड में कितना होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, six point six three into ten to power minus thirty four जो है ये इसका मान होता है प्लांक का। और प्लांक जो है एक वैज्ञानिक थे, इन्होंने जो है क्वांट का सिद्धांत दिया था। क्वांट का, क्वांटम का जो सिद्धांत है वो प्लांक के द्वारा दिया गया था। अगला है कि हल्दी पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है। तो आपको मालूम हुआ कि हल्दी जो है वो पौधे के तना से प्राप्त होता है। ऑप्शन नंबर ए जो यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा। वहीं अगर बात करें जड़ से, तो जड़ से जो है मेनली हमें मूली, गाजर, ये सारा क्या है कि हमें जड़ से प्राप्त होता है। आलू को याद रखिएगा, आलू क्या होता है कि दे दिया जाता है एग्जाम में कि आलू जो है एक प्रकार का जड़ है, लेकिन ये आलू आपका तना से प्राप्त होता है, वो एक प्रकार का तना है।
ठीक है, देखते हैं अगले प्रश्न को। आगे पूछा जा रहा है कि श्वेत रक्त कणिकाएं अर्थात डब्ल्यूबीसी की बात कर रहा है कि डब्ल्यूबीसी कितने प्रकार की होती है। ये देखो थोड़ा सा डिफिकल्ट हो गया। जनरली जो है ये ऐसा नहीं पूछा जाता कि डब्ल्यूबीसी कितने प्रकार का होता है। डब्ल्यूबीसी जो है वो पांच प्रकार के होते हैं और उसी में से हम जो है आपने सुना होगा लिम्फोसाइट का नाम। लिम्फोसाइट होता है, बेसिलस होता है, मोनोसाइट्स होता है, फिर एक जो है न्यूट्रोफिल्स होता है और इसिनो इस्नोफिल्स होता है। तो ये सारे जो आपके डब्ल्यूबीसी के ही पार्ट है, लेकिन जनरली ये पूछा नहीं जाता कि डब्ल्यूबीसी के कितने पार्ट है। बस आप याद रखिएगा कि पांच प्रकार के पांच प्रकार के डब्ल्यूबीसी होता है। और डब्ल्यूबीसी का जो लाइफ होता है वो काफ़ी काफ़ी कम समय तक इसका जो है लाइफ होता है, मात्र दो से चार दिन बोला जाता है कि डब्ल्यूबीसी का लाइफ होता है। फिर एक प्रश्न आता है कि डब्ल्यूबीसी का वो जो है जन्म कहाँ होता है, मतलब ये कहाँ पे उत्पत्ति होती है इसकी। तो याद रखिएगा बोन मैरो बोन मैरो में जो है इसकी उत्पत्ति होती है। और जो छोटे बच्चे होते हैं उनमें जो है प्लीहा में भी ये बनता है, प्लीहा में। और ये जो है मतलब फिर इसका अंत कहाँ होता है, डब्ल्यूबीसी का अंत जो है वो ब्लड में ही हो जाता है, ब्लड में ही जो है डब्ल्यूबीसी का अंत हो जाता है। आगे है कि लसका किसमें उपस्थित है, तो देखो लसका जो है एक प्रकार का क्या होता है कि संयोजी ऊतक होता है, ठीक है, संयोजी, और इसे संवहन ऊतक के नाम से भी जानते हैं। ये दोनों का काम करता है। देखो संवहन ऊतक के, के रूप में इसलिए काम करता है क्योंकि ये कार्बन डाइऑक्साइड को भी जो है ले जाने का काम करता है। और ऐसे अगर देखा जाए ये एक प्रकार का लिक्विड ही होता है और इसमें जो है आपको आरबीसी नहीं देखने को मिलेगा, प्लेटलेट्स नहीं देखने को मिलेगा। लेकिन लसका की जो सबसे बड़ी विशेषता है कि इसमें जो आपको लिम्फोसाइट मिलता है। लिम्फोसाइट अभी हम लोगों ने देखा कि डब्ल्यूबीसी का जो पार्ट होता है लिम्फोसाइट, वो आपको लसका में देखने को मिलता है। और लसका में क्या होता है कि ये जो है मतलब लसका जो उत्तक से जो है उत्तक से हृदय की ओर जाती है, हृदय की ओर जाती है। और ये जो मात्र एक दिशा में ही मतलब एक ही दिशा में बहता है, ये भी इसका जो है एक यूनिक फीचर होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सिक्सटी वन का जो सही आंसर है कि लसका किसमें उपस्थित होती है, तो ये आपका संवहन ऊतक में उपस्थित होती है। फिर है पीलिया रोग ब्लड में निम्न की मात्रा बढ़ने से होता है। तो देखो ब्लड में अगर बिलीरुबिन जो है इसकी मात्रा बढ़ जाती है तो उसी को जो है पीलिया रोग के नाम से जाना जाता है। और ज़्यादा मात्रा में अगर ये हो तो फिर ये जो है आपका हेपेटाइटिस का भी रूप ले लेता है। पीलिया रोग को ही जो है आपको हेपेटाइटिस के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, देखते हैं अगले प्रश्न को। सिक्सटी टू का जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ए नंबर। देखते हैं अगला, अब पूछ रहा है कौन सबसे बड़ी ग्रंथि है, तो याद रखिएगा लीवर जो है वो आपका सबसे बड़ा ग्लैंड के रूप में जाना जाता है। और लीवर की खासियत ये है कि अगर किसी भी व्यक्ति को जहर दिया जाता है तो वो जो है सबसे पहले उसकी जांच, उसके लीवर की जांच की जाती है, क्योंकि लीवर का जो मेन काम होता है इसमें जो मतलब छोटे-छोटे एक तरीके का जो है अंकुर, रसांकुर पाए जाते हैं और वो भोजन के पाचन के बाद जो बचा हुआ रहता है, आप बोलो कि जब भोजन का पाचन हो गया, ठीक है, तो वहाँ पे आपका क्या हुआ कि ये आपका अलग अलग चीज़ में टूट गया, जैसे कि आपका एसिड में टूट गया या फिर जो है प्रोटीन वगैरह के रूप में टूट गया, तो उन सभी को अवशोषण करने का काम जो है वो आपको लीवर में होता है। और लीवर में जो रसांकुर है उसके द्वारा यहाँ पे हो जाता है। तो वैसे में अगर जहर वगैरह तो उसका भी अति होगा, अवशोषण होगा और वो जो है फिर आपका उसी का जांच के कारण जो है पता चल जाता है। एक चीज़ और, जो आप एक्स्ट्रा भोजन लेते हो तो वैसे में वो क्या है, होता है कि जो ग्लूकोज है वो ग्लाइकोजन के रूप में चेंज हो जाता है, ग्लाइकोजन के रूप में चेंज हो जाता है और वो जाके लीवर की दीवारों पे ही जो है जमा हो जाता है। और जब आप फास्टिंग में होते हो तो यही ग्लाइकोजन जो है फिर वो ग्लूकोज के रूप में परिवर्तित होके हेल्प करता है उस टाइम। तो इन सारी फैक्ट को आप याद रखिएगा। सबसे बड़ा ग्लैंड जो है आपका लीवर हो गया, यकृत हो गया। वहीं अगर वृक्क की बात करें तो वृक्क जो है एक प्रकार का उत्सर्जी अंग है और इसका जो यूनिट होता है वो होता है नेफ्रॉन। नेफ्रॉन जो है इसका कार्यात्मक इकाई होता है। फिर है सैंगवी बोरस होते हैं, सैंगवी बोरस बोला जाता है जो मच्छर है उसे जो है सैंगवी बोरस बोला जाता है। देखो वैसा जीव जो कि मतलब खून पीता हो, ठीक है, जो खून पीता हो उसे जो है सैंगवी बोरस कहते हैं। और इसमें अगर आप देखोगे तो इन सभी में आपका जो मच्छर है वो आपका खून पीने का काम करता है। देखते हैं अगले प्रश्न को पूछ रहा है कौन जो है मास्टर ग्लैंड कहलाता है, तो पीयूष ग्लैंड जो है वो आपका मास्टर ग्लैंड के रूप में जाना जाता है, पीयूष ग्रंथि को। और इसके बारे में पूछा जाता है कि जो पीयूष ग्रंथि है वो आपका कहाँ पाया जाता है, तो ये जो है मतलब कपाल जो है, कपाल का में एक स्पेशल हड्डी होता है आपका स्फेनाइड, उस हड्डी में जो है पीयूष ग्रंथि पाया जाता है। देखते हैं आगे। और ये मास्टर ग्लैंड इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये जो है जितना भी आपके हार्मोन है, मतलब स्पेशल हार्मोन है, वो सभी जो है इससे निकलते हैं। जैसे कि आपका एस टी एच हो गया, जो वृद्धि हार्मोन है वो हो गया, फिर टी एस एच है, थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन है, वो इसी से निकलता है। तो ये सारा जो है हार्मोन चूँकि इससे निकल रहा है इसलिए इसको मास्टर ग्लैंड के रूप में जाना जाता है। फिर देखते हैं, तो 65 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। फिर है 66, ये अब बोल रहा है कि अब विटामिन टेकोफेरॉल है, तो किस विटामिन को टोकोफेरॉल के नाम से जाना जाता है, तो देखो विटामिन ई जो है इसी को टोकोफेरॉल के नाम से जाना जाता है और इसकी कमी से जो है बोला जाता है कि जनन रोग जो है वो होता है। वहीं अगर विटामिन ए की बात करें तो ये आपका रेटिनॉल हो गया, बी जो है ये आपका थायमीन होता है और डी जो है ये आपका कैल्सीफेरॉल होता है। फिर आगे है यह अपनी सामाजिक व्यवस्था के लिए प्रसिद्ध है, किसके बारे में बोला जा रहा है, तो ये बोला जा रहा है मधुमक्खियों के बारे में। मधुमक्खी जो है एक सोसाइटी में रहते हैं और एक साथ मिल के रहते हैं, तो उसी को बोल रहा है सामाजिक व्यवस्था के लिए प्रसिद्ध है। और एक चीज़ और याद रखिएगा, ये जो मधुमक्खी है इनके काटने से, इनके डंक से जो लहर या जलन होती है वो होता है फॉर्मिक एसिड के कारण, फॉर्मिक एसिड जो है उसका स्राव होता है।
आगे नाइलॉन में किसके एकलकों के मध्य एक प्रकार का बॉन्ड होता है? तो नाइलॉन में जो है वो आपको एमाइड पाया जाता है। एमाइड बोला तो सी ओ एन एच टू ये जो ग्रुप है ये आपका एमाइड होता है और ये पाया जाता है। और नाइलॉन क्या है कि ये प्रथम ऐसा मानव निर्मित जो है प्रथम मानव निर्मित बहुलक जो है वो आपका नाइलॉन हो जाता है। ठीक, तो इन सारे फैक्ट को आप याद रखिएगा। बहुलक या, या फिर आप बोल सकते हो प्रथम मानव निर्मित रेशा जो है ये आपका नाइलॉन होता है। और इसका यूज आप देखे होंगे जो भी मच्छरदानी वगैरह बनता है या फिर जो पैराशूट है या फिर मछली मारने वाला जो जाल होता है वो सारा भी जो है वो नाइलॉन का ही बना होता है। देखते हैं आगे 69 नंबर पूछा जा रहा है कि किस इस ग्रह के वायुमंडल में प्रचुर मात्रा में हाइड्रोजन पाया जाता है। तो ये ग्रह जो है आपका शनि ग्रह होता है। शनि ग्रह के जो वायुमंडल है उसमें हाइड्रोजन पाया जाता है। और आपको मालूम हुआ कि शनि ग्रह का जो सबसे बड़ा आपका जो है सेटेलाइट है वो आपका टाइटन है। टाइटन जो इसका सबसे बड़ा जो है सेटेलाइट है। और शनि ग्रह के चारों ओर जो है एक वलय देखा जाता है। आगे पृथ्वी की सतह का कितना प्रतिशत सागरों से ढका हुआ है? तो सागरों से ढका हुआ है जो भाग है वो आपको 71% है। आपको मालूम होगा पृथ्वी का 71% पे आपको पानी है मतलब समुद्र है, और 29% पे जो है वो पृथ्वी है मतलब कि स्थल है। ठीक है, तो यहाँ पे चूँकि 71 नहीं है, नियरेस्ट जो है आपका 70 है, तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर दुनिया का सबसे शुष्क स्थान कौन सा है? तो देखो शुष्क स्थान उसे बोला जाता है कि जहाँ की वार्षिक वर्षा जो है वो 20 सेंटीमीटर या उससे भी कम होता है तो वो आपका शुष्क स्थान बोला जाता है। और दुनिया का सबसे शुष्क स्थान जो है वो आपका वोस्टोक में है, और ये कहाँ? तो ये आपको रसिया में मिलेगा, रूस में मिलेगा। वहीं अगर पूछा जाए भारत का सबसे शुष्क स्थान कौन सा है, तो वो आपका लेह लद्दाख का जो एरिया है वो सबसे शुष्क और ठंडा स्थान है। और जबकि आपका जो ये रेगिस्तान का क्षेत्र है जो थारो मरुस्थल वाला है वो शुष्क से ज़्यादा जो गर्म स्थान के रूप में जाना जाता है। फिर यहाँ पे पूछ रहा है कि यह एक गर्म धारा है, किसके बारे में बोल रहा है कि यह एक गर्म धारा है? तो देखो जो गल्फ स्ट्रीम है ये गर्म धारा को रिप्रेजेंट करता है। और बाकी को अगर देखें तो किनारी भी जो है ये आपका ठंडी जलधारा है, ओयोसीओ ये भी ठंडी है, हम्बोल्ट भी ठंडी है। जो गल्फ स्ट्रीम है ये आपका अटलांटिक महासागर में चलता है, और जो ओयोसीओ है ये आपको प्रशांत महासागर में देखने को मिलेगा। जबकि जो किनारी है, कनारी जो है ये भी आपका जो है अटलांटिक में ही देखने को मिलता है और ठंडी जलधारा है। हम्बोल्ट की अगर बात करें तो हम्बोल्ट जो है ये आपको पेरू तट के पास देखने को मिलता है, पेरू तट के पास, और इसीलिए से कभी-कभी पेरुवियन जलधारा के नाम से भी जाना जाता है। ये आपका ठंडी जलधारा है।
ठीक है, तो उम्मीद है कि ये सारा जो आपका क्लियर हो गया होगा। अच्छा, एक ट्रिक आपको बताते हैं, एक है आपको ओयोसीओ, ठीक है, और एक होता है आपको क्यूरोसीओ, क्यूरोसीओ। तो कैसे किसी को अगर कोई भी अगर डांटना या कुछ करना, वो थोड़ा गर्म जोशी से बोलना होता है तो क्यों करोगे ये काम, क्यों क्यों करोगे ये काम, तो वो क्यों जो है क्यूरो को आप मतलब वहाँ से रिलेट कर सकते हो। क्यूरो, क्यूरो, क्यूरो जो है वो क्यूरोसियो, तो ये आपका कैसा होगा, ये आपका गर्म जलधारा होगा, जबकि ओयोसियो जो है ये आपकी ठंडी जलधारा है, और ये दोनों जो है वो आपका जापान के पास आ, मिलती है। जापान के पास जो है आपका क्यूरोसियो और ओयोसियो दोनों आके मिलती है। तो 72 का जो सही आंसर होगा वो आपका ए नंबर हो जाए, सॉरी डी नंबर हो जाएगा, गल्फ स्ट्रीम गर्म जलधारा है। देखते हैं अगले प्रश्न को। क्वेश्चन नंबर 73 है, कितने देश भूमि से चारों ओर से घिरे हुए हैं। देखो ये पूछने का मतलब ये है कि कितने देश जो है आपका लैंडलॉक हैं, ठीक है, लैंडलॉक कंट्री की संख्या पूछा जा रहा है। तो पूरे विश्व में जो है 44 ऐसे कंट्री है जो कि लैंडलॉक है, और उसमें जो है कुछ कंट्री जो है वो डबल लैंडलॉक है। डबल लैंडलॉक का मतलब क्या हुआ कि आ, मतलब उसके आसपास जितने भी है, जैसे मान लो कि ये कंट्री है तो इसके आसपास के चारों देश जो है वो आपका लैंडलॉक है, लेकिन ये जो चारों देश है लैंडलॉक चारों ओर है जो देश, वो भी जो है वो लैंडलॉक है किसी और देश से, तो ये जो अंदर वाला देश है वो आपका कहलाएगा डबल लैंडलॉक, ठीक है। तो ऐसे दो ऐसे कंट्री है जो कि आपका डबल लैंडलॉक है। एक तो आपका लिंचेस्टीन हो जाता है, लिंचेस्टीन जो कि आपको यूरोप में देखने को मिलेगा, वो डबल लैंडलॉक कंट्री है। उसके अलावा एशिया में आपको उज्बेकिस्तान देखने को मिलेगा, उज्बेकिस्तान वो भी जो है आपको डबल लैंडलॉक कंट्री के रूप में जाना जाता है। यहाँ पे पूछा जा रहा है कि दो तारे हैं और जिनका जो है तरंगदैर्घ्य यहाँ पे दिया हुआ है, और पूछा जा रहा है अधिकतम ऊर्जा उत्सर्जित करते हैं और इनके तापमानों का अनुपात यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। तो देखो होता ही है कि जो है किसी भी वस्तु का जो तरंगदैर्घ्य है और जो तापमान है वो जो है अगर दोनों का गुणनफल देखा जाए तो वो नियत होता है, ठीक। तो अगर मान लीजिए पहला तारा ये है, उसका तरंगदैर्घ्य ये है और उसका जो टेम्परेचर मान अगर टी है, तो दूसरा को अगर हम लोग डेल्टा पाई वन मान ले, सॉरी डेल्टा वन मान ले और ये टी वन मान ले, तो फिर क्या हो जाएगा कि एक इक्वेशन यहाँ पे बन जाएगा और ये जो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा। तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा तो वैसे में टी बाई टी वन अगर आप निकालिएगा, टी बाई टी वन, तो यहाँ पे जो तरंगदैर्घ्य है वो एक्सचेंज हो जाएगा और ये ऊपर चला जाएगा, मतलब 4.8 आ जाएगा और नीचे में 3.6 आ जाएगा। और अगर एक नॉर्मल वे में लेके चले तो ये जो है काट छाट के आपका और बारह तिहाई छत्तीस और ये बारह सौ अड़तालीस मतलब चार अनुपात तीन के रेशियो में ये आ जाएगा। तो सेवेंटी फोर का जो सही आंसर होगा वो होगा फोर बाई थ्री। बस आप इतना याद रखिए कि यहाँ पे जो तरंग दैर्ध्य है वो आपका टेम्परेचर का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आप कब ये निकल जाएगा। फिर पूछा जा रहा है क्यूरी ताप का संबंध किससे है, तो क्यूरी टाइप जो टेम्परेचर है उसका संबंध जो है वो आपका चुंबकीयता से होता है। और होता ही है कि जो क्यूरी टेम्परेचर है वो बोला जाता है आपका, ये अलग अलग मतलब वस्तु के लिए जो है अलग अलग होता है, ठीक है। मेनली क्यूरी ताप क्या है कि इस पर जो है मतलब कोई भी चुंबकीय पदार्थ उसकी चुंबकशीलता को जो है ये समाप्त कर देता है, तो वो जो है मेन इसका फीचर होता है क्यूरी टेम्परेचर का। वहीं अगर बात करें आयरन की, तो आयरन का जो क्यूरी ताप है वो आपका माना जाता है सात सौ सत्तर डिग्री सेल्सियस। ऐसे जो है आपका लोहा क्या होता है वो चुंबकीय होता है, लेकिन सात सौ सत्तर डिग्री पे जो है ये अपना चुंबकीयता खो देता है, अर्थात अनुचुंबकीय हो जाता है। तो यही जो है क्यूरी टेम्परेचर का संबंध आपका चुंबकीयता से होता है। आगे देखते हैं, पूछा जा रहा है एक व्यक्ति एक समतल दर्पण की तरफ भी चाल से चलता है तो उसी दर्पण में अपना प्रतिबिंब किस चाल से अपनी ओर आता प्रतीत होगा। तो ये इसका जो है सही आंसर होगा टू भी। मतलब सिंपल होता है कि अगर कोई भी वस्तु जिस स्पीड से समतल दर्पण की ओर, जैसे ये समतल दर्पण है और कोई अगर भी स्पीड से यहाँ जा रहा है तो इधर से दिखेगा कि वो टू भी स्पीड से आ रहा है। वहीं जो है जो समतल दर्पण होता है उसमें जो वस्तु बनेगा वो हमेशा जो है आपका सीधा बनेगा, सीधा बनेगा, आभासी बनेगा और वो दर्पण के पीछे बनेगा, ठीक है, दर्पण के पीछे बनेगा। तो ये इसका फीचर होता है। वहीं एक प्रश्न पूछा जाता है कि किसी भी वस्तु को दर्पण में देखने के लिए उस की ऊंचाई कितनी होनी चाहिए, दर्पण की ऊंचाई, तो वो बोला जाता है वस्तु की जो लंबाई है उससे कम, उसे जो है कम से कम आधी होनी चाहिए, अगर उसे जो है वो देखना है तो कम से कम आधी लंबाई की उसे होना चाहिए, उसका पूर्ण प्रतिबिंब अगर देखना है तो। तो ये सारे फैक्ट जो है समतल दर्पण का। तो सही आंसर हो जाएगा सेवेंटी सिक्स का ए नंबर हो जाएगा। फिर है बिहार के इस तरफ के राज्य में सर्वाधिक जनसंख्या, सिंपल है कि आपको जो है बिहार का चौहद्दी पूछा जा रहा है कि मान लो अगर ये बिहार है तो किस साइड में आपको जो है जनसंख्या ज़्यादा देखने को मिलेगा, ठीक है। तो सॉरी <laughs> तो थोड़ा सा मैप कभी-कभी जो है वो गड़बड़ हो जाता है। इस तरीके से जो है आप बिहार का मैप और लगभग इस टाइप का बिहार का मैप है। और पूछा जा रहा है बिहार के किस तरफ जो है राज्य, किस तरफ के राज्य में सर्वाधिक जनसंख्या है। तो ऊपर में अगर आप देखोगे तो नेपाल है, इधर तो कोई राज्य है नहीं। अब फिर अगर आप नीचे देखोगे तो झारखंड है, तो झारखंड की जनसंख्या जो है वो आपको बिहार से भी कम है। फिर अगर इस साइड में अगर आप देखोगे तो आपको जो है पश्चिम बंगाल मिल जाएगा, मतलब थोड़ा सा झारखंड मिलेगा, उसके बाद पश्चिम बंगाल आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक, तो वहाँ के भी जो जनसंख्या है वो आपको कम मिलेगा। उसके बाद जो है इस साइड में अगर आप देखोगे तो यूपी, यूपी का जो जनसंख्या है वो आपको जो है ज़्यादा देखने को मिलता है। यूपी की जो जनसंख्या है वो बिहार से भी आपका ज़्यादा है। और मेनली आपको ये पूछ रहा है कि किस राज्य में कहाँ है, किस तरफ राज्य में सर्वाधिक जनसंख्या है, तो वो बिहार से तुलना नहीं कर रहा है, बस बिहार के किस तरफ ज़्यादा जनसंख्या ये पूछ रहा है। तो यूपी में जो है वो आपका ज़्यादा जनसंख्या हो जाएगा, अर्थात बिहार के पश्चिम साइड में जो है वो ज़्यादा जनसंख्या है। सेवेंटी सेवन का बी नंबर जो है करेक्ट हो जाएगा। देखते हैं अगले प्रश्न को। पूछा जा रहा है चिल्का झील कहाँ पर है, तो याद रखिएगा चिल्का झील जो है वो आपका उड़ीसा पे में है। और चिल्का झील की विशेषता ये है कि आपका तटीय क्षेत्र में स्थित है। ठीक है, कहाँ पे स्थित है? ये तट पे स्थित है चिल्का झील। और एक तरीके का ये आपको जो है खारा पानी का झील है। वहीं अगर पूछा है सबसे बड़ा जो है खारा पानी का झील कौन सा है, तो वो आपका सांभर झील हो जाएगा, सबसे बड़ा भारत का खारे पानी की झील। और ये आपका कहाँ है, तो ये आपका राजस्थान में देखने को मिलेगा। फिर एक आपका पूछ लिया जाता है बुलर झील के बारे में, तो बुलर झील जो है वो मीठे पानी की झील है। और ये आपको कहाँ पाया जाएगा, तो ये आपको जम्मू कश्मीर में पाया जाएगा, जम्मू कश्मीर में। देखते हैं अगले प्रश्न को। आगे जो है अब वो आपका मैथ का प्रश्न है, आपको एलसीएम पूछा जा रहा है, तो मैथ और जो रीजनिंग के प्रश्न है उसे जो हम सिर्फ उसका आंसर देखेंगे। आप उसे जो है पहले बनाने का प्रयास कीजिए, उसके बाद यहाँ पे आंसर जो है आप मैच कर लीजिएगा। तो 79 का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। 80 का जो सही आंसर है वो होगा डी नंबर। 81 का सही आंसर हो जाएगा सी नंबर। 81 82 की अगर बात करें, पूछा जा रहा है सुमात्रा द्वीप किस में स्थित है, तो याद रखिएगा सुमात्रा जो द्वीप है वो आपको हिंद महासागर में स्थित है। आपको मालूम होगा जावा, सुमात्रा, इंडोनेशिया, ये सारे जो द्वीप हैं और ये सभी के सभी जो है आपको हिंद महासागर में अवस्थित है। तो 82 का जो सही आंसर है वो हो जाएगा ए नंबर। आगे किस देश में सर्वाधिक टाइम जोन है, टाइम जोन की बात कर रहा है। जैसे भारत में क्या है कि साढ़े बिरासी डिग्री जो है वहाँ से गुजरता है और भारत में एक ही टाइम जोन है। ठीक है, भारत में एक टाइम जोन है। लेकिन अगर बात करोगे आप फ्रांस की, तो फ्रांस में जो है वो सबसे अधिक टाइम जोन बोला जाता है। फ्रांस में जो टाइम जोन की संख्या है वो आपका बारह है। वहीं फ्रांस के बाद रूस, रूस में जो है वो ग्यारह टाइम जोन है। अब टाइम जोन का मतलब क्या हो गया, आपको मालूम है कि रूस जो है कितना बड़ा कंट्री है। ठीक है, और जो हम लोग टाइम मापते हैं वो देशांतर पे मापते हैं। तो यहाँ से यहाँ अगर वो जा रहा है तो जो टेम्परेचर है उसमें काफ़ी डिफरेंस देखने को मिलेगा।
टेम्परेचर नहीं बल्कि टाइम में जो है काफ़ी डिफरेंस देखने को मिलेगा। जैसे आप भारत का एग्जाम्पल ले लो, भारत में क्या है कि भारत का जो आपका अरुणाचल प्रदेश का एरिया है और जो आपका जो है गुजरात का एरिया हो गया, तो गुजरात में क्या है कि गुजरात और अरुणाचल प्रदेश इन दोनों में अगर देखा जाए तो 29 डिग्री देशांतर का जो है वो आपको फ़र्क देख जाता है। और आपको मालूम है कि 15 डिग्री देशांतर में जो है एक घंटा आपका बढ़ जाता है, तो 15 डिग्री में एक घंटा अर्थात 29 का है, तो लगभग दो घंटे का डिफरेंस जो है वो आपका अरुणाचल प्रदेश और गुजरात में देखने को मिलेगा। तो इसलिए जो है वहाँ पे अलग अलग टाइम जोन बनाया गया है बाकी के देशों में, लेकिन इंडिया में ऐसा नहीं है, इंडिया में एक टाइम जोन है। और यहाँ पूछा गया सर्वाधिक टाइम जोन, तो आपका जो है फ्रांस हो जाएगा। और फ्रांस के बाद जो है रसिया का नंबर आता है, वहाँ पे रसिया में क्या है कि ग्यारह टाइम जोन है। वहीं अगर यूएसए की बात करें तो यूएसए में जो है वो नौ टाइम जोन वो आपको देखने को मिलेगा। बिहार में कितने ज़िले हैं तो आपको याद होगा कि बिहार में जो है अड़तीस ज़िले हैं। देखो एग्जाम में आप छोटे प्रश्नों को गलत नहीं कर सकते हैं। अगर आप एग्जाम में छोटे प्रश्न गलत करते हैं जो हल मतलब इजी हैं, तो आपका सिलेक्शन का चांस जो है फिर कम जाएगा, क्योंकि आप उन प्रश्नों को गलत कर रहे हैं जो बाकी लोग जो है सही कर रहे हैं। इसलिए कभी भी जो इजी प्रश्न है वो आप रंगने में भी गलत ना करें और ना ही जो है टिक करने में, उसे दो बार पढ़ ले अगर आपको कन्फ्यूजन हो रहा है तो। ठीक है, 84 का बी नंबर जो है करेक्ट हो जाएगा। 85 को देखते हैं, 85 का जो सही आंसर है वो आपका डी नंबर हो जाएगा। वहीं 86 की बात करें तो 86 का जो सही आंसर है, एक मिनट, 86 का सही आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर। 87, 87 का सही नंबर होगा बी नंबर 24.5। 88, 88 का जो सही आंसर है वो है बी। 89 का सही आंसर हो जाएगा बी नंबर। 90 का जो सही आंसर है वो होगा सी नंबर। 91 की अगर बात करें तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए। फिर यहाँ पे पूछा है कौन पुरातात्विक लकड़ी की आयु निर्धारण करने में उपयोग किया जाता है। तो देखो आयु के निर्धारण में जो लकड़ी वगैरह है उसके आयु के निर्धारण में जो है वो कार्बन 14 का यूज किया जाता है। कार्बन का जो परमाणु संख्या होता है वो छः होता है और जो परमाणु द्रव्यमान होता है वो बारह होता है। लेकिन जो इसका समस्थानिक है कार्बन 14, उसका यूज जो है वो आपको ये जो लकड़ी की आयु है उसको ज्ञात करने में किया जाता है। तो इसे जो आप याद रखिएगा, इसी को बोला जाता है कार्बन डेटिंग, कार्बन डेटिंग का नाम दिया जाता है इसे, ठीक है। वहीं एक और फैक्ट याद रखिएगा, जो चट्टानों की आयु है, चट्टान की आयु को ज्ञात करने में जो है वो यूरेनियम का यूज किया जाता है, ठीक है, यूरेनियम समस्थानिक का। और इसलिए जो पूछ लिया जाता है कि पृथ्वी की आयु की गणना जो है वो किस माध्यम के द्वारा होता है, तो वो आपका यूरेनियम समस्थानिक के द्वारा जो है उसकी गणना की जाती है।
देखते हैं अगले प्रश्न को, तो ये आपका 92 का जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। फिर कौन सा समीकरण चार्ल्स नियम को प्रकट करता है? तो ये जो चार्ल्स नियम को प्रतिपादित करने का जो काम है वो आपका सी नंबर करता है, मतलब भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू जो है आपका टी हो जाएगा। भी क्या है? तो भी जो है गैस का आयतन होता है, वॉल्यूम होता है, और टी क्या है? तो ये जो है परम ताप को डिनोट करता है। और चार्ल्स का नियम ये बोलता है बोलता है कि स्थिर दाब पे जो है, मतलब स्थिर प्रेशर पे जो गैस का आयतन होता है, वॉल्यूम होता है, वो उसके टेम्परेचर के समानुपाती होता है। ये जो है चार्ल्स का आपका नियम होता है। तो 93 का सही आंसर हो गया V directly proportional to T होता है। फिर आगे जो है 94 की बात करें तो 94 में पूछा जा रहा है कि इसमें six into ten to power twenty three परमाणु नहीं है, बोल रहा है किसमें नहीं होता है, ये पूछा जा रहा है। तो देखो यहाँ पे अगर आप ऑप्शन को देखोगे तो ये दिया हुआ है छः ग्राम कार्बन, एक ग्राम हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और फिर क्लोरीन। इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, छः ग्राम कार्बन में जो है वो six into ten power twenty three परमाणु नहीं पाया जाता। इसमें कितना पाया जाता है? तो ये आपका जो है three point zero one one into ten power twenty three पाया जाता है। तो ये हो जाता है इसका सही आंसर। आगे देखिए, बोल रहा है एप्सम लवण किसका यौगिक है? तो एप्सम लवण जो है वो आपका मैग्नीशियम का यौगिक होता है। एक्चुअली क्या है कि ये जो है मैग्नीशियम सल्फेट होता है, magnesium sulphate into seven H two O, सात अणु जो है वो वाटर के होते हैं। तो ये आपका जो है एप्सम लवण कहलाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा मैग्नीशियम। आगे है कि जर्मन सिल्वर क्या है? तो देखो जर्मन सिल्वर क्या है कि एक मिश्र धातु है जो बना होता है कॉपर, जिंक और निकेल का। और यहाँ पे क्या है, जर्मन सिल्वर में होता है तो कॉपर भी होता है, जिंक होता है और निकेल होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आपका निकेल भी है, कॉपर भी है, ठीक है। तो ये दोनों यहाँ पे मौजूद है और जर्मन सिल्वर में ये पाए जाते हैं। पूछा जा रहा है संपर्क विधि इसके निर्माण में प्रयोग होता है, किसके निर्माण के लिए जो है संपर्क विधि का प्रयोग किया जाता है? तो याद रखिएगा संपर्क विधि का प्रयोग जो है वो आपका यूज होता है H two S O four अर्थात सल्फ्यूरिक एसिड के निर्माण में जो है वो संपर्क विधि का प्रयोग होता है। <clears throat> इस प्रकार के प्रश्न जो है पूछ लिए जाते हैं। जैसे एक आपका होता है हैबर विधि, कि हैबर विधि के द्वारा किसका जो है निर्माण होता है, तो वो जो है अमोनिया का निर्माण होता है आपका हैबर विधि के द्वारा। अमोनिया का निर्माण आपका हैबर विधि के द्वारा किया जाता है। आगे पूछा जा रहा है कि भारी जल का रासायनिक नाम क्या है? तो देखो भारी जल क्या होता है, वो होता है D T O, D two O, ठीक है, डी टू ओ। जैसे आपका एच टू ओ है, एच टू ओ, ठीक है, उसी टाइप से जो है हाइड्रोजन का ही समस्थानिक है डी ड्यूटेरियम, और ड्यूटेरियम का ऑक्साइड ही जो है वो आपका भारी जल के नाम से जाना जाता है, भारी जल के नाम से। एक्चुअली में हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं, एक तो आपका जो है प्रोटियम होता है, दूसरा प्रोटियम, दूसरा ड्यूटेरियम और तीसरा जो है ट्राइट्रियम। ये तीन समस्थानिक जो है वो हाइड्रोजन के होते हैं। और जो ड्यूटेरियम का ऑक्साइड होता है वो आपका जो है भारी जल के नाम से जाना जाता है और इसका यूज जो है वो आपको परमाणु रिएक्टर में किया जाता है, परमाणु रिएक्टर में इसका यूज किया जाता है।
न्यूट्रॉनों की गति को कम करने में। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा 98 का बी नंबर जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा जा रहा है कि NaCl में कौन सा बॉन्ड होता है। तो देखो NaCl में जो है वो आपका वैद्युत संयोजिक बॉन्ड होता है। ठीक है, वैद्युत संयोजिक कहने का मतलब कि इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोकोवेलेंट बॉन्ड। ठीक है, तो वो आपका जो है होता है NaCl में आपको पाया जाता है। और इसी इलेक्ट्रोकोवेलेंट बॉन्ड को ही जो है वो आपका आयनिक बॉन्ड कहा जाता है। इसमें एक्चुअली होता है क्या है कि एक परमाणु से दूसरे परमाणु में जो है वो इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण न होने से जो है ये बॉन्ड बनता है। तो इसलिए NaCl आपका क्या हो जाएगा, एक तरीके का आयनिक बॉन्ड है। तो 99 का ए नंबर जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। और इसी टाइप का बॉन्ड जो है आपको देखने को मिलता है मैग्नीशियम क्लोराइड में भी देखने को मिलता है और कैल्शियम ऑक्साइड में भी जो है आपको आयनिक बॉन्ड देखने को मिलेगा। फिर यहाँ पूछा जा रहा है कितने प्रकार की क्वांटम संख्याएं होती है। तो अगर आपने पिछला क्लास किया होगा तो वहाँ पे भी जो है इसका एक्सप्लेनेशन में दिया हुआ था कि चार प्रकार की क्वांटम संख्याएं होती है। एक तो मुख्य क्वांटम हो गया, उसके अलावा जो है द्विगुणसी होता है, चुंबकीय होता है और चक्रण होता है। पिछली क्लास में चक्रण के बारे में पूछा हुआ था जिसे एस से रिप्रेजेंट किया जाता है और उसमें दो प्रकार का होता है, एक तो आपका प्लस वन बाई टू और एक माइनस वन बाई टू। पिछले क्लास में मतलब जो सेट था आपका जनवरी 2017 का, उसमें पूछा हुआ था कि जो चक्रण होता है वो कितने प्रकार का होता है। तो चक्रण होता है दो टाइप का और जो क्वांटम संख्याएं होती है वो चार प्रकार की होती है। और जो क्वांटम का नियम है ये किसने दिया था, तो अभी हम लोगों ने कुछ देर पहले भी देखा, प्लांक के द्वारा जो है, प्लांक के द्वारा जो है वो क्वांटम का कॉन्सेप्ट दिया जाता है। अब आगे जो है वो आपका मैथ और रीजनिंग के प्रश्न है, उसे हम रीजनिंग के है उसे भी हम लोग देख लेते हैं तेज़ी में। पहला एक सौ एक, एक सौ एक का जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा बी नंबर, बी नंबर जो है करेक्ट हो जाएगा। 102 का जो है डी नंबर करेक्ट है, तीन का जो है सी करेक्ट हो जाएगा। वहीं अगर चार की बात करें तो चार का जो है बी नंबर करेक्ट हो जाएगा। पाँच में 104 का करेक्ट आंसर आपका बी नंबर था। 105 की अगर बात करें तो 105 का करेक्ट हो जाएगा ए नंबर। 106 जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए। 107 का करेक्ट हो जाए आंसर हो जाएगा बी नंबर दक्षिण। 108 की अगर बात करें तो 108 का सही आंसर है सी नंबर, सी जो है करेक्ट होगा। 9 का ए नंबर जो है करेक्ट हो जाएगा। 10 का देखते हैं, 110 का जो करेक्ट आंसर है वो होगा डी चार। आप सबसे पहले क्या कीजिए, इसे अटेम्प्ट करने का प्रयास कीजिए और अटेम्प्ट करने के बाद उसके बाद जो है आप आंसर को मिलाइए। और अटेम्प्ट करने के बाद आप ये भी देखिए कि कितने मार्क्स जो है आपके आ रहे हैं, कितने क्वेश्चन जो है वो आपके सही हो रहे हैं। और आप अपना आंसर जो है वो मतलब मार्क्स जो है वो कमेंट में भी बता सकते हैं कि आपका कितना मार्क्स आ रहा है। और उसके अकॉर्डिंग जो है आप अपने स्टडी को और भी ज़्यादा जो है बूस्ट कीजिए। देखते हैं आगे, 110 का हो गया था डी नंबर, 110 का डी नंबर था। 11 की बात करें तो इसका जो है डी नंबर हो जाएगा। बारह, बारह का जो सही आंसर है वो 112 का सही हो जाएगा, सी नंबर जो है वो करेक्ट हो जाएगा। 113 की बात करें तो बी जो है करेक्ट होगा। 14 जो है डी नंबर करेक्ट हो जाएगा। पंद्रह, पंद्रह का जो सही आंसर है वो होगा बी नंबर। 16 का सही आंसर हो जाएगा डी नंबर जो है ये करेक्ट हो जाएगा। 17 का जो सही आंसर है वो होगा ए नंबर। और 18 का सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, 1319 जो है ये करेक्ट हो जाएगा सी नंबर। 19 देख लेते हैं, 19 का जो सही आंसर है वो होगा बी नंबर जो है करेक्ट यहाँ पे हो जाएगा। कौन सही सुमेलित नहीं है वो पूछ रहा है तो बी जो है करेक्ट हो जाएगा। फिर 120 देखते हैं, 120 का सही आंसर होगा बी नंबर। 121, 121 का सही आंसर है डी। 122 का सही आंसर हो, 121 का सही आंसर हो जाएगा डी। 122 की बात करें तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी नंबर। 123 का सही आंसर हो जाएगा ए। 124 डी हो जाएगा। 125 का करेक्ट हो जाएगा सी नंबर। 126 का ए नंबर करेक्ट हो जाएगा। 127 की बात करें तो 127 का करेक्ट जो है वो आपका बी नंबर हो जाएगा। 128 का सही आंसर है डी नंबर। 50, 129 का सही आंसर हो, हो जाएगा ये डी नंबर हो जाएगा। और 130 का सही आंसर हो जाएगा ए। 131 का सही आंसर हो जाएगा सी। 132 का सही आंसर हो जाएगा सी। देखो इससे क्या है कि आपको ये भी पता चल जाएगा कि किस टाइप के क्वेश्चन जो है आपको पूछे जा रहे हैं। अगर आप देखोगे तो इमेज के प्रश्न भी जो है इसमें दो तीन प्रश्न आपका इमेज का पूछ लिया जा रहा है, ठीक है। तो आप उसी अकॉर्डिंग जो है अपना प्रैक्टिस कीजिएगा। वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे, और कहाँ तक हम लोगों ने देख लिया था, 132 देख लिया था। 132 का जो सही आंसर है वो आपका सी नंबर था। 133 का सही आंसर जो है वो ए हो जाएगा। 134 का सही आंसर डी हो जाएगा। 135 का जो सही आंसर है वो होगा सी, सी नंबर जो है करेक्ट हो जाएगा। 136 का सही आंसर जो है बी हो जाएगा 0। और 137 का सही आंसर जो है वो बी हो जाएगा। 138 की बात करें तो 138 का जो सही आंसर है वो हो जाएगा बी नंबर। और एक सौ उनचालीस का सही आंसर हो जाएगा ए। 140 का जो सही आंसर है वो होगा सी नंबर। और 141 का सही आंसर हो जाएगा बी नंबर। 142 की बात करें तो इसका सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट हो जाएगा। 143 का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। 144 का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी।
145 का अगर बात करें तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। 146 का जो है ए नंबर करेक्ट होगा और 147 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। 148 का जो सही आंसर है वो हो जाएगा ए। 149 का सही आंसर हो जाएगा ए और 150 का जो सही आंसर है वो हो जाएगा बी नंबर। ठीक है, बी जो है यहाँ पे सही हो जाएगा। तो इस तरीके से जो आपका 150 क्वेश्चन था वो पूरा जो है कंप्लीट होता है यहाँ पे। आप जो है एक बार अपने आंसर को जो है यहाँ से भी अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कंफ्यूजन होता है तो आप यहाँ से भी मैच कर सकते हो। ऐसे सारे क्वेश्चन के आंसर जो है आपको करेक्ट बताए गए हैं और जीके और जो साइंस के क्वेश्चन थे वो काफ़ी डिटेल में आपको बताने का प्रयास किया गया है। तो आप अपना फीडबैक भी दे सकते हैं कि कैसा जो है आपको ये सीरीज़ लगा और इसमें अगर आप कोई इम्प्रूवमेंट चाहते हैं तो वो भी आप बता सकते हैं कि किस तरीके का इम्प्रूवमेंट जो है आपको उपलब्ध करवाया जाए। और आप इस वीडियो को लाइक कर दें और साथ ही अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जो है इसका लाभ मिल सके। ठीक है, मिलते जल्द ही अगले वीडियो में हम लोग। Thank you.